Hello friends, welcome to Unacademy. This is me Dr. Sidharth Arora and friends, एक एब्सोल्युटली न्यू सीरीज मैं आप लोगों के लिए लेकर आ रहा हूँ। अब एक्चुअली हुआ क्या कि मैंने यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियोस देखे, बहुत सारे क्लासेस चलते हैं, so on and so forth. अब धीरे धीरे हमारे स्टूडेंट्स का, एस्पिरेंट्स का ध्यान the detailed part, the boring part of the subject से हटकर एक्साइटमेंट की तरफ चला गया। तो मैं तो भाई इतना एक्साइटमेंट में टॉपिक पढ़ा नहीं पाता हूँ। मेरा तो सिर्फ एक ही मुद्दा होता है कि मेरे स्टूडेंट्स को, मेरे लर्नर्स को पूरा का पूरा सब्जेक्ट आए, और पूरा का पूरा सब्जेक्ट इन डेप्थ डिटेल करने का ऑटोमेटिक मतलब होता है सब्जेक्ट थोड़ा सा बोरिंग हो ही जाएगा। जब इतना डिटेल में करोगे तो सब्जेक्ट में एक्साइटमेंट कहाँ कहाँ से लेकर आओगे। सो, मैंने सोचा क्यों ऐसा छुपा छुपी करना कि भाई एक्साइटमेंट होगा, बड़ा एंटरटेनमेंट होगा, पता नहीं क्या क्या मज़ा आएगा, गाने देखने को मिलेंगे, पिक्चरें देखने को मिलेंगी, ऐसा कुछ होने वाला है नहीं। सो, ये मेरी जो सीरीज़ है, ये इसमें मैं बहुत सारे टॉपिक्स लेकर आऊँगा, बट ये बिल्कुल बोरिंग होंगे। बोरिंग मतलब capital B O R I N G, okay, capitals में मतलब नींद आ जाएगी, यॉर्निंग होगी, आदमी बोलेगा बस करो, बट और ये डिटेल चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा जब तक मुझे इंश्योर नहीं हो जाएगा कि मेरे स्टूडेंट्स ने अगर ये पढ़ लिया, so they are on the direction और of becoming a topper in civil service examination. So welcome to the most boring and the most detailed polity with me doctor Siddharth Arora. और आज के टॉपिक के लिए मुझे पढ़ते टाइम और पढ़ाते टाइम भी घबराहट हो रही है, because of the fact, because सबको मालूम है द omicron और omicron जैसा मर्जी प्रोनाउंस करोगे is coming back, और ये बहुत ही डर लग रहा है that there is a return of covid because the entire world has faced the wrath of covid in the last year and the last to last year. और क्या फिर से we are going towards that severe phase, that dark phase of covid और नॉट. तो मैं यहाँ पर कोविड क्यों पढ़ा रहा हूँ? ऑलराइट, मैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी थोड़ा ना पढ़ा रहा हूँ, मैं omicron, ओ my God जैसा मर्जी बोलना बोल दो, ओके, इस return of covid से रिलेटेड मैं तुम्हें polity पढ़ाऊंगा, मैं तुम्हें गवर्नेंस पढ़ाऊंगा, मैं तुम्हें कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ाऊंगा, मैं तुम्हें करंट अफेयर्स पढ़ाऊंगा, मैं तुम्हें NCERT पढ़ाऊंगा, मैं तुम्हें federalism पढ़ाऊंगा, मैं तुम्हें सुप्रीम कोर्ट जजमेंट्स पढ़ाऊंगा। ओ my God, तुम्हारे भी मुंह से निकलेगा यार कितना पढ़ाओगे सर। अरे मैंने पता है नहीं क्या, ये क्लास बहुत बोरिंग होने वाली है, बहुत डिटेल्ड होने वाली है। So welcome to this. So what is this video all about? Okay, so इस वीडियो में हम कोविड रिटर्न से रिलेटेड करंट अफेयर्स पढ़ेंगे, हेल्थ से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड NCERT class 7 का पूरा टेक्स्ट पढ़ेंगे, उसमें समझने की कोशिश करेंगे कि हेल्थ को गवर्नेंस के इशू से कैसे डिवाइड किया जाता है, स्टेट गवर्नमेंट का क्या रोल होता है और सेंट्रल गवर्नमेंट का क्या रोल होता है। फिर हम पढ़ेंगे relevant laws related to covid, that is pandemic management से related epidemic diseases act, disaster management act, इसको पढ़ेंगे और इन डेप्थ पढ़ेंगे, at least with the relevance of what is called as the management of covid. फिर हम अचानक पढ़ेंगे इश्यूज रिलेटेड टू federalism. बहुत सारे लोगों लोग भगवान सर ये federalism कहां से आएगा? You will see the interesting connect between covid management, the interesting connect between the laws related to covid management and federalism. And फिर हम उसमें से एक सप्लीमेंट्री टॉपिक पढ़ लेंगे National Disaster Management से रिलेटेड, एंड ऑल्सो थोड़ी बहुत सुप्रीम कोर्ट की जो इन्वॉल्वमेंट इसमें ऑटोमेटिकली हो ही गई है, तो उसमें हम पढ़ेंगे doctrine of harmonious construction. So this is me doctor Siddharth Arora. Unacademy की दुनिया में मुझे सिड लाइव कोड से जाना जाता है और मैं तुमको ये वीडियोस बनाऊंगा और सिर्फ ऐसे नहीं बहुत सारे और टॉपिक्स पे पढ़ाऊंगा, लेकिन एक बड़ी ही खतरनाक स्टैट्यूटरी वार्निंग है, वो वार्निंग ये है ओके कि ये बहुत ही बोरिंग होने वाला है, ये बहुत ही बोरिंग होने वाला है। तुम जरा भी एक्साइटमेंट की उम्मीद मत करो, जरा भी ब्रेविटी की उम्मीद मत करो, जरा भी ये मत सोचो कि इसको जल्दी जल्दी पढ़ा दिया जाएगा, बट ये भी एश्योर्ड है कि ये 24 कैरेट रॉक सॉलिड प्रिपरेशन है। सो, इससे आगे, इसके बाद, इससे पहले, इससे ऊपर कुछ भी नहीं पढ़ाया गया है, कभी भी नहीं पढ़ाया गया है। और ये मेरा प्लान ये है कि ये टॉपर मटेरियल तुम्हारे साथ शेयर किया जाए ताकि तुम्हें पता चले कि polity पढ़ते कैसे। So this is about me doctor Siddharth Arora. मैं practising advocate in the Supreme Court. Unacademy की दुनिया में मुझे सिड लाइव कोर्ट से जाना जाता है। मैं चाहूंगा और आप सबको निमंत्रण देता हूं to join me on my Telegram channel. ये है मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, इसको ज्वाइन करो ताकि you keep receiving updated knowledge of polity, governance and international relations for UPSC CSE from us. So जो भी नया कोर्स आ रहा है, कोई भी नया ऑफर आ रहा है, कोई इंफॉर्मेशन मुझे शेयर करनी है, कोई भी मुझे ऐसा लगता है कि पार्लियामेंट में कुछ अनोखा हुआ, सुप्रीम कोर्ट की कोई नई जजमेंट आई, या whatever information in the international relations, वो मैं आपके साथ इसी चैनल पर शेयर करूंगा। Please be a part of it. So make sure that you are a part of it. And we are on Unacademy, which is the largest online learning platform in India. और मैं आपको एक और निमंत्रण दे रहा हूं for 26 December and 2 January at 11 a.m. when we have UPSC CSE Combat, which is based on recent syllabus, questions created by top educators, detailed video solutions, get real-time all India rank. और तुम्हें सिर्फ सेट लाइव कोड यूज करना है, be a part of it.
Unacademy also offers you an iconic subscription and loans. All you have to do to access these is SidLive code, SidLive code use करते हैं। If you notice, okay, immediate huge discount मिलेगा। तो जब तुम अनअकैडमी के ऐप पे जाओगे जहां पर रेफरल कोड की जरूरत हो जाएगी, use the code SidLive and for plus classes और iconic classes you will immediately get a discount. So don't waste this opportunity. Take और full opportunities of what Unacademy is offering you. Unacademy as it is तुम्हें बहुत ही रीजनेबल प्राइसेस दे रहा है और सारे के सारे, सारे के सारे कोर्सेज, सारे के सारे subjects are available under one platform. This is 24 karat rock solid preparation. You are a wise gang of students. Take a wise decision now. So this is about me and let us start the video. So ये दिसंबर 23, 2021 का, ओके, द हिंदू न्यूज़पेपर के थोड़े से स्क्रीनशॉट्स हैं और उससे पहले के थोड़े बहुत, uh, requirements of understanding of the entire scenario of the news है। सो कोरोना वायरस से रिलेटेड अपडेट्स आ रहे हैं दिसंबर 23, 2021, यानी कि आज ही से और एक दिन पहले की बातें हैं ये सारी बातें। सो इसमें पहला आया, prime minister Modi holds review meeting amid rising concerns over omicron spread. अब इसके प्रोनाउंसिएशन पे तो हम आर्ग्यूमेंट कर सकते हैं, कर लो यार, मेरा क्या जा रहा है, लेकिन omicron हो या ओमाइक्रॉन हो या ओमाइक्रॉन हो, जो मर्जी बोलो भैया, कोविड का वायरस है, उसका वेरिएंट है। और पिछली बार जो डेल्टा ने धमाका किया था, हमें बहुत डर लग रहा है और इसीलिए हमारी government is taking preemptive steps to ensure कि वो रिटर्न ना हो। So Prime Minister Narendra Modi held a review meeting on COVID-19 situation in the country amid rising concerns over spread of Omicron variants of coronavirus. Official sources said Mr. Modi took stock of pandemic situation across the country in a high-level meeting attended by senior officials and experts. Tamil Nadu से न्यूज आ रही है, 33 more cases of Omicron variant in Tamil Nadu have been detected and इसका मतलब है वहां पर भी केसेस हो रहे हैं। पूरे कंट्री में देखा जाए तो 236 सच केसेस हो चुके हैं। India has recorded 236 cases of Omicron variant of corona virus among 16 states and UTs so far, out of which 104 people have recovered or migrated according to Union Health Ministry data. Maharashtra has recorded the maximum of 65 cases, followed by Delhi, Telangana, Karnataka, Rajasthan and Kerala. तुम बोलोगे सर 236 है, डरने की क्या बात है बेटा, ऐसे ही स्टार्ट होता है, धीरे धीरे होले होले 236 होता है। पहले तो जब लास्ट टाइम का हुआ था, जब लास्ट टाइम जब लास्ट ईयर पैंडेमिक स्प्रेड हुआ था, बहुत टाइम तक तो ये सिंगल डिजिट में ही रहा। हमको लगा ओहो कुछ हमने ही अनोखा किया हुआ है, पूरे वर्ल्ड में फैल गया, इंडिया में नहीं फैल रहा। और जब फैला, ओहो my God क्या कयामत थी। सो इस time the government has learned कि we are not going to take any chances and that is why we are going ahead with all the preemptive measures and all the preparations that may be necessary to control or contain rather this pandemic. तो ये है करंट अफेयर्स। इस करंट अफेयर्स के तहत मैं तुमको ये सब्जेक्ट पढ़ाना चाह रहा हूं in the light of what is happening. So हमने द हिंदू का ये न्यूज देखा और अब हम अचानक जाएंगे एनसीईआरटी, क्या कनेक्शन है। वेरी गुड। सो मैं क्लास सेवन की एनसीईआरटी से हेल्थ रिलेटेड चैप्टर तुम्हारे साथ पढ़ूंगा, फिर मैं धीरे धीरे वहां से बेसिक से पढ़ते हुए एडवांस लेवल तक जाऊंगा। तो सिट बैक, रिलैक्स, कॉफी पी लो और आराम से बैठ के पढ़ो और देखो कि सब्जेक्ट पढ़ा कैसे जाता है। You don't can not hurry up the subject, you can not rush through the subject, you have to absorb the subject, it must become a part of your living memory. तुमको आइडिया होना चाहिए। So welcome to boring and detailed polity with doctor Siddharth Arora. So मैं चैप्टर टू ऑफ NCERT class seven पढ़ रहा हूं। तो ये है role of the government in health. अब यहां से एक एक लाइन को पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे ये है क्या। In a democracy people expect the government to work for their welfare. इसमें दो वर्ड्स बड़े काम के आ गए। नंबर वन है वेलफेयर, नंबर टू है डेमोक्रेसी। इनफैक्ट नंबर थ्री भी है। क्या है sir? Expect. Okay, so there are three important elements. Okay, अभी तो पहली लाइन ही है। It could be through provision of education, health, employment, housing, development boards, etcetera etcetera. In this chapter we shall examine the meanings and problems related to health. तो सबसे पहले बात है, हम डेमोक्रेसी की बात कर लेते हैं, फटाफट तुरंत तुरंत करेंगे, ओके, ताकि हमारे सारा का सारा चैप्टर खत्म हो जाए, पता चले मैं पूरे दिन ही पढ़ाता जा रहा हूँ, ओके, क्योंकि अगर मैं polity को इन डेप्थ पढ़ाता चला गया तो पूरा दिन निकल जाएगा और ये चैप्टर खत्म नहीं होगा। वैसे उससे तुम्हारा बड़ा भला होगा, लेकिन मेरा गला खराब हो जाएगा, which I don't want. Okay, so the point here is, हमने किया है डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी सिंपल सी बात है, is government by the people, of the people and for the people. Very good. तो ये पीपल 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 के लिए है। तो पीपल ने तुम्हारे को क्या किया, पीपल ने गवर्नमेंट को दे दी पावर। क्या करके कि गवर्नमेंट तुम ना हमारा वेलफेयर करोगे, इस भरोसे पर, इस उम्मीद पर कि तुम हमारा वेलफेयर करोगे। The power which was vested with the people has been handed over to the government, to the representatives by the mediums of free, fair and regular elections. बहुत बढ़िया। सो डेमोक्रेसी में मैं पीपल हूं और मैं पीपल से उम्मीद करूंगा कि तुम free and fair and regular elections में पार्टिसिपेट करो। जनता अपना जनादेश देगी, सरकार बनेगी और सरकार वेलफेयर करेगी। वेलफेयर से रिलेटेड पढ़ते पढ़ते तुमको याद हो जाना चाहिए Certain concepts, okay, of DPSPs. DPSPs इसमें very important, Article 38, which says that the state shall strive to become a welfare state. So what is a welfare state? Welfare state is something in which justice, social, economic and political shall inform every sphere of national life. सब पढ़ा करो मेरे बच्चे, are you understanding? सो हम लोग वेलफेयर स्टेट बनने की कोशिश करेंगे, एटलीस्ट स्ट्राइव करेंगे, हमारा एम ही वेलफेयर है। तो ये हो गया मेरे बहुत सारी बातें। तो एक नंबर वन हो गया डेमोक्रेसी, वेरी गुड। दूसरा हो गया हमारा गवर्नमेंट से एक्सपेक्टेशन कि वो वेलफेयर करेगी। सो एक्चुअली देखा जाए तो इसी लाइन में एक पॉलिटिकल साइंस PSIR का भी कॉन्सेप्ट हो जाता है कि जब हम पॉलिटिकल कल्चर की बात करते हैं तो एक होता है सिस्टम, एक होता है प्रोसेस, एक होता है पॉलिसी। क्या तीन पार्ट्स होते हैं? System, process and policy. जो प्रोसेस होता है उसमें द पीपल की कुछ एक्सपेक्टेशंस होती है ऑफ द गवर्नमेंट, ओके, तो वो उम्मीद करती है कि भाई तुम हमारा कुछ भला करोगे and so on so forth. लेकिन ये भी डिपेंड करता है कौन सी गवर्नमेंट है, उसके पास कितने रिसोर्सेज है। कनाडा की गवर्नमेंट से कुछ और एक्सपेक्टेशन होंगे, स्वीडन की गवर्नमेंट से कुछ और एक्सपेक्टेशन होंगे, पाकिस्तान की गवर्नमेंट से कुछ और एक्सपेक्टेशन होंगे, पता नहीं होंगे कि नहीं होंगी, लेकिन हो सकती है एक्सपेक्टेशन हो। इंडिया की गवर्नमेंट से ऑब्वियसली कुछ ना कुछ और एक्सपेक्टेशन होगी, आइदर वेज। तो मेरा पहली लाइन ही खत्म हो गई और मेरे ख्याल से तुम्हारे नोट्स बन गए होंगे। So democracy, expectation, welfare and we are talking about health. यहां तक पिक्चर क्लियर है तो आगे चलेंगे। Ready for the next line. अब सिंपल सी बात है, नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है what is health. Very good, ये कैसा क्वेश्चन हुआ यार, व्हाट इज हेल्थ बताओ। We can think of health in many ways. Yes, we can think of health in many ways, ये भी बात ठीक है। Health means our ability to remain free of illness and injuries, but health is not only about disease. You may have associated only some of the situations in the above collage with health. तो हमको बहुत सारी सिचुएशंस हो सकती है, communicable disease, non communicable disease, etcetera etcetera. What we often ignore is the fact that each of the above situation is related to health. Apart from disease, we need to think of other factors that affect our health. For example, if people get clean drinking water or pollution-free environment, they are likely to be healthy. On the other hand, if people do not get adequate food to eat or have to live in cramped conditions, they will be prone to illness. So ये, ये थोड़ा सा हमसे होमवर्क दे देते थे स्कूल में, बट वो कर देते ना, अगर हम लोग स्कूल में ढंग से पढ़ लेते ना तो हमको ये समझ में आ जाता। हमको सिर्फ रटने की आदत हो गई थी, इसलिए हमारे भी मार्क्स कम आए, इसलिए हमें भी सब्जेक्ट समझने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई। मुझे उम्मीद है कि तुम अब सुधर जाओगे। So all of us need to be active and good spirits and whatever we may be doing. तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO ने ओके, हेल्थ की एक बड़ी सॉलिड डेफिनेशन दी थी, डॉक्टर्स को बड़ी अच्छी तरह से मालूम होती है कि health is not merely an absence of disease. Okay, health is physical, emotional, social wellbeing of a person and it is not merely the absence of disease. तो सिर्फ ऐसे नहीं बोलना चाहिए कि कोई डिजीज नहीं है, हम हेल्दी है। अरे उसमें फिजिकल, इमोशनल, सोशल वेलबींग, ये सब कुछ, and in fact mental also. So physical, emotional, mental, social wellbeing is called as health. So health बहुत ही प्रोमिनेंट चीज हो जाती है, इसीलिए आप इसको एक ब्रॉड स्पीकिंग पे कम्युनिकेबल, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज, कोई इन्फेक्शन हो गया या फिर कोई वाटर रिलेटेड डिजीज हो, जैसे उतने पे रिस्ट्रिक्ट नहीं कर सकते। तो health becomes a very very big term. अब मैं यहाँ पर करने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ बिकॉज एक तो मुझे ये डेटा पढ़ने की जरूरत नहीं, बिकॉज एक तो ये थोड़ा सा पुराना डेटा होगा और दूसरा मुझे ये डेटा यूज कहाँ करना है, मैं तो कुछ करता नहीं हूँ। So India is the largest number of medical colleges, healthcare facilities have grown substantially over the years. 1950 से लेकर इतना तक मेडिकल टूरिस्ट है। India is the fourth largest producer of medicines in the world. Most doctors settle in urban areas. 5 lakh people die from tuberculosis. We are not able to provide clean drinking water. Half of the children do not get adequate food. ये कुछ है ना, वो क्या एक शायर ने बोला था ना, मेरी कहानी रुदा दे जहां मालूम होती है, जिसे देखो उसी की दास्तान मालूम होती है। ये तुम्हें मालूम है, ये तुम लोग रोज सुबह शाम न्यूज़पेपर में पढ़ते हो, तो मैं नहीं चाहूँगा डेटा कितने याद करो, कितने हॉस्पिटल्स है, ये सब कौन पढ़ता है, ओके, और पढ़ने की जरूरत भी नहीं, सो इसको छोड़ दो। ओके, तो मैं बोरिंग पढ़ा रहा हूँ, बट इतना भी बोरिंग नहीं होगा ना कि डाई हार्ड बोरिंग हो जाए, है ना, बिल्कुल वो पता चलो ये भी पढ़ रहे हो, ये सब नहीं पढ़ना है, ठीक है। फिर आगे चलेंगे, अब हम करेंगे हेल्थ केयर इन इंडिया। तो हमें जो चाहिए, ओके, हमें जो रिक्वायरमेंट है वो है हेल्थ केयर फैसिलिटीज की, हेल्थ सेंटर्स की, हॉस्पिटल्स की, लेबोरेटरीज की, एम्बुलेंस सर्विसेज की, ब्लड बैंक्स एटसेट्रा की। तो हमको ये बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर के विषय में डिस्कशन करना है एंड वो हम यहाँ से करेंगे। तो दूसरा page, nothing much. Okay, let's go to the next part. So India has large number of doctors, clinics and hospitals. ये फिर से वही वाली बात है। अब हमारा सारा इशू आ रहा है पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम पे, तो सीधा मुद्दे पे आओ ना। अरे आ रहे यार, मुद्दे पे आ रहे। तो मुद्दे पे ये आ रहे कि इसमें हम ये सब दुखों को निवारण करने के लिए सोचेंगे। Patients usually have to wait in long queues in public hospitals like this one. बहुत बढ़िया। सो, एक स्टोरी ऑफ हकीम शेख साहब का स्टोरी भी दिया हुआ है कि उनका एक हादसे में एक्सीडेंट हो गया और उनको हेड इंजरीज हो गई, फिर बहुत सीरियस कंडीशंस हो गई, उनको एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल में लेकर गया गया, बट वहाँ पर उनको एडमिट नहीं किया बिकॉज उनके पास स्पेयर बेड्स नहीं थे, दूसरे के पास फैसिलिटीज नहीं थे, तीसरे के पास स्पेशलाइज्ड डॉक्टर्स नहीं थे।
और वो उनका फिर क्रिटिकल स्टेट में उनको आठ अलग अलग गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में लेकर गए गए, लेकिन फिर भी कोई ठीक ही नहीं कर पाया। फिर एक प्राइवेट हॉस्पिटल में आया जहाँ पे उनको ट्रीटमेंट मिली। He spent a lot of money on his treatment. Angry and upset over the indifferent attitude that refused Hakim Sheikh filed a case in the court. कुछ कुछ मालूम है मुझे Parmanand Katara versus Union of India case की बात याद आ रही है। Parmanand Katara versus Union of India case, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखो कहाँ से कहाँ कनेक्ट कर रहा हूँ मैं तुम लोग को। तो बोरिंग है लेकिन बहुत ही इन डेप्थ होगा, बिल्कुल चक्कर खा के गिर सकते हो आराम से। मेरा जब वीडियो देख रहे हो ना तो सोफा पे बैठ के आराम से बैठा करो और साइड में देख लिया करो कि कोई पैनी शार्प चीज ना पड़ी हो। ओके, सो ये जब केस हुआ राइट, तो हम लोग को Parmanand Katara versus Union of India case याद आ रहा है। Parmanand Katara versus Union of India case एक पीआईएल था, एक परमानेंट एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन था, जिसपे परमानंद कटारा साहब ने एक प्ली रेस की कि माय लॉर्ड एक तरह से हम फ्रेटर्निटी बोलते हैं, ओके, और एक साइड पर हम ये बात बोलते हैं कि हम लोग तो सब लोग एक फैमिली है, इंडियन से एक फैमिली है, लेकिन रास्ते पर अगर किसी को चोट लग जाती है, रोड किसी एक्सीडेंट में किसी को चोट लग जाती है, लोग एक दूसरे को उठा के नहीं लेकर जाते, पता हो यार कैसे कैसी फ्रेटर्निटी है। सो, और उसकी प्रॉब्लम भी है, कोई उसको उठा कर लेकर जाएगा, हॉस्पिटल में जाएगा, फिर वहां पे बोलेंगे पुलिस का पहले सारा फॉर्मेलिटी पूरी करो, फीस दो, एक्सेट्रा करो, कहाँ से कोई करेगा। तभी सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइंस इशू की थी जो Parmanand Katara versus Union of India के केस के पास था कि कोई भी hospital, no matter what hospital, okay, उसको अपने इमरजेंसी वार्ड में और इमरजेंसी केयर में कोई फीस का इंतजार करने की जरूरत नहीं। इनफैक्ट उसको इंतजार करना मना है, किसी पुलिस फॉर्मेलिटी की जरूरत नहीं है। मेक श्योर कि आपको इमरजेंसी केयर और इमरजेंसी हेल्थ केयर उसी टाइम प्रोवाइड करना जरूरी है। तो ये थैंकफुली बहुत अच्छा था। उसी को देखकर कर्नाटका गवर्नमेंट ने गुड समरिटन लॉ पास किया था। इनफैक्ट दिल्ली गवर्नमेंट फरिश्ते प्रोग्राम चला रही है, ये सब उसी के पॉइंट पे। चलो जी, कहाँ से कहाँ जाओगे सर, कितना डिटेल पढ़ाओगे, ये बात भी ठीक है। सो, ये एक सो कॉल्ड स्टोरी है, बट ये स्टोरी नहीं है, ये हम आपकी दास्तान है। आपको मालूम ही है कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स और पब्लिक हॉस्पिटल्स में कितना फ़र्क है। प्राइवेट हॉस्पिटल्स में फैसिलिटीज़ मिलेगी, फाइव स्टार होटल जैसे ऐसा रिसेप्शन बना होगा, ओके, और बड़े प्यार से तुम्हें तहजीब से बात की जाएगी, तुमको खाना भी दिया जाएगा, सब कुछ अच्छा होगा, प्यार से सब कुछ होगा, फीस भी लेकिन बहुत ही सॉलिड मोटी लेंगे। तो ये वो स्टोरी है, राइट। और दूसरी जगह पर अगर तुम पब्लिक हॉस्पिटल में जाओगे तो लाइन पे लाइन पे लाइन पे लाइन होगी, एक ही डॉक्टर के आसपास पचास पेशेंट्स घूम रहे होंगे, ओके, फटाफट फटाफट उनको दिया जाएगा, टेस्ट रिजल्ट्स दिए जाएंगे, बोलेंगे जल्दी करो, हार्डली कुछ पैसा लगेगा, ओके। लेकिन ना वहां पर तुम्हें कोई प्यार से बात कर रहा होगा, फटाफट भाग दौड़ हो रही होगी। लेकिन एक चीज महंगी है और दवाइयां महंगी महंगी बता रहे हैं, in other words it is heavy on your pocket, और दूसरी साइड पे कन्वीनियंस नहीं है। सो पब्लिक हेल्थ सर्विसेज जो सरकारी सर्विसेज होते हैं is a chain of health centers and hospitals run by the government. They are linked together so that they cover both rural and urban areas and also can provide treatment to all kinds of problems. From common illness to special services. Village level, there are primary health centers. Such centers cover many villages in the rural area. District level पर district hospitals होंगे, large cities पे government hospitals होंगे। ये ना तुमको सिर्फ लिखने के लिए काम आता है, ओके? ज्यादा इसको डिटेल में मत करना। इसको पब्लिक क्यों बोलते हैं? बिकॉज ये एक पब्लिक को, ऑल सिटीजन्स के लिए ओपन है, गवर्नमेंट इसको प्रैक्टिकली फ्री दे रही है। रिसोर्सेज जो होती है वो हम लोग जो पब्लिक होती है हमने दिया होता है, हमारे टैक्सेस के थ्रू लगा होता है। तो सिंपल सी बात है कि दिस इज फॉर एवरीवन, इसलिए पब्लिक है। On the contrary there is private health facilities. Private health facilities में ऑटोमेटिकली तुमको बड़े बड़े हॉस्पिटल्स दिखाई देंगे, इवन डॉक्टर्स दिखाई देंगे, लाइक रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स होंगे, नर्सिंग होम्स होंगे, हॉस्पिटल्स होंगे। अब तो बड़ी बड़ी कंपनीज ने बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन से प्राइवेट हेल्थ सेंटर्स बनाए हुए। ये तुम्हें सब पता है, मैं पता नहीं क्यों बता रहा हूँ, मैं सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये NCERT में लिखा हुआ है, ओके। तो इस पर ज़्यादा मेहनत मत करना, इतना तुम्हें सब आता ही है। तुम्हें अचानक ऐसा फीलिंग आ रही होगी कि सर हमको तो लगता है सब आता है, कल ही एग्जाम दे देते हम पास हो जाते। नहीं बेटा, अभी तो ये आगाज हुआ है, अंजाम तक आते आते तुमको बहुत कुछ पढ़ना पड़ेगा। NCERT पढ़ो just to get the entire idea of how things work. Very good sir. अब प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास है आर्टिकल 14, कुछ भी सर, कोई भी कनेक्शन कहीं से भी ले आओ। हाँ हाँ, आर्टिकल 14 कनेक्शन करना बड़ा जरूरी होता है। आर्टिकल 14 क्यों कनेक्शन करना है? आर्टिकल 14 इसलिए बोलते हैं क्योंकि आर्टिकल 14 बोलते हैं the state shall not deny to any person equality before the law and equal protection of laws within the territory of India. ज्यादा जोर से बोल गया क्या मैं? स्पीड में बोल गया? नहीं नहीं नहीं, मैंने क्या बोला? आर्टिकल 14 says the state shall not deny to any person, state shall not deny. क्या होता है ना, जब सब्जेक्ट पूरा आता है ना तो तुम भी स्पीड पकड़ के लेते हो। Deny to any person equality before law and equal protection of laws, equal protection of laws within the territory of India. आह, तुम इसको याद भी कर लो और लिख भी लो। ओके, तो एक मिनट, तुम्हारे मन में एक ख्याल आया होगा कि मैं ये हेल्थ वेल्थ में आर्टिकल 14 क्यों पढ़ा रहा हूं। हाँ, मेरे यही पॉइंट था। Equality, article 14, article 15, article 16, article 17 और आर्टिकल 18, ओके, में हमारे fundamental rights leading to equality है। तो जैसे मैंने आर्टिकल 14 बताया, state shall not deny to any person equality before the law और equal protection of laws within the territory of India. उसी तरह से article 15, there shall be no discrimination on the basis of race, religion, caste, sex, place of birth or any of them. Article 16, equal opportunity, public employment. Article 17, prohibition of untouchability. Article 18, no titles and so on and so on so on. अब प्रॉब्लम ये कि जब मैं इक्वालिटी की बात करता हूँ with relationship to law, with relationship to, uh, race, religion, caste, sex, place of birth, etcetera etcetera, untouchability से related, equal opportunity in public employment, title से रिलेटेड, तो कभी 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 मेरे दिल में ख्याल आता है कि हेल्थ केयर से रिलेटेड इक्वालिटी नहीं होनी चाहिए। हाँ, हेल्थ इज नॉट इंपॉर्टेंट। हम्म, यही क्वेश्चन यहां पे पूछा गया कि जब हम इक्वालिटी की बात करते हैं और जब हम फंडामेंटल राइट की बात करते हैं तो सारी तरह की फंडामेंटल राइट्स की इक्वालिटी की बात हो रही है। तो in India we face a situation where private services are increasing but public services are not. What is then available to people. अच्छा, बाय the way, इसमें मैं पहले से कुछ बता देता हूँ, इससे पहले कि तुम्हारे मन में कोई ऐसे ऐसे विचित्र विचित्र तरह के ख्याल आए। ये थोड़ी पुरानी NCERT भी है। ओके, अब public services are improving, Ayushman Bharat and all these schemes that are happening. In fact हमारे दिल्ली गवर्नमेंट ने भी बहुत सारे ऐसे किए हुए। So we are actually doing better, but फिर भी जैसे बोलते हैं ना कि the private hospital, the private setups have improved even more, तो अभी भी ये काफी पीछे। So in order to earn more money these private service encourage practices that are incorrect. जहां पे पैसा आएगा वहां पे थोड़ी बहुत एक्स वाई जेड प्रैक्टिसेस भी होगी। And that is the entire question of this paragraph कि क्या हम लोग इक्वालिटी के स्पिरिट को मेंटेन कर रहे कि नहीं। एक बड़ा ही दर्दनाक सीन इसमें दिखाया। This pregnant lady has to travel many kilometres to see a qualified doctor. यार ये, ये देखकर ना बड़ा घबराहट हो जाती है कि हम लोग बातें करते हैं कि इक्वालिटी है, फंडामेंटल राइट्स है, ये है, बट एक, एक बहुत मेजर पार्ट ऑफ इंडिया ये स्ट्रगल भी सह रहा है। तो एक बार डॉक्टर अंबेडकर से पूछा गया था, मेरे गुरुदेव, कि डॉक्टर साहब are you happy with the constitution? He said I don't know, let us see, because we are writing equality but the society is inherently unequal. देखते हैं आगे जाकर क्या ठीक हो रहा है। सो, अब मेरा सारा सिचुएशन है कि क्या मैं इक्वालिटी सिर्फ आर्टिकल 14, 15, 16, 17, 18 पे लिखूंगा? ओके, तो हमने लिख दिया आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल 18 तक। क्या मैं इक्वालिटी को सिर्फ ढूंढूंगा कि आ जाओ कहाँ, हम वेलफेयर स्टेट है?
अरे ये तो शब्दों में ही बात है ना माय फ्रेंड। सो ये वेलफेयर स्टेट है, क्या हम इसी में खुश हो जाएंगे कि we really have to do something about it on the ground? अब सारी कहानी यहाँ पर ये है। अब तुम लोग बोलोगे सर हम ना आईएएस ऑफिसर्स बन रहे, ओके हमको फटाफट सिविल सर्विस एग्जामिनेशन क्रैक कराओ, ये क्या सर बातें कर रहे हो? तो मुझे बड़ा दुख होगा अगर मेरे देश के भविष्य, जो मेरे देश के भविष्य ब्यूरोक्रेट्स बन रहे, आईएएस ऑफिसर्स बन रहे, आईपीएस ऑफिसर्स बन रहे, फॉरेन सर्विसेज बन रहे, कैबिनेट सेक्रेटरीज बनेंगे, वो इस बात को रियलाइज नहीं करेंगे कि अब भी बहुत ज़रूरत है to achieve equality. So it is not also about the writing on paper, it is not only about laws, it is not only about the constitution, but also what to be done. फिर हमको है कि एक उम्मीद है ना सर, ओहो वेरी गुड। जब तक होप नहीं होगा तब तक भविष्य की तरफ उम्मीद से नहीं देखोगे, तुम कैसे जिंदगी में आगे बढ़ोगे। इसलिए कुछ ना कुछ सोल्यूशन के विषय में तो भी तुम्हारे विचार हम जानना चाहेंगे। So what can be done, right? So हमें मालूम है कि प्रॉब्लम है, okay. The first thing of providing a remedy is that you recognise that there is a solution, there is a problem. So remedy तो तब होगा ना जब तुम डिजीज मानोगे, तुम बीमारी को मानोगे, तुम प्रॉब्लम को मानोगे, तभी तो जाके कोई सोल्यूशन ढूंढोगे। So the point here is that it is very very important कि हमको हेल्थ सिचुएशन इंप्रूव करना है एंड हमको बहुत सारे एग्जाम्पल्स लर्न करने को मिलेंगे। उसमें क्लासिकल एग्जाम्पल हम सीखेंगे the Kerala experience. So in 1996 the Kerala government made some major changes in the state. 40% of the entire state budget was given to the panchayats. They could plan and provide for the requirements. This made it possible for a village to make sure that proper planning be done for water, food, women's development and education. This meant that water supply schemes were checked, working of schools and Anganwadis was ensured, health centers were also improved. All of this helped to provide the situation, improve the situation. Despite these efforts, however, some problems such as shortage of medicines, etc. need to be addressed. तो केरला एक्सपीरियंस, ओके, केरला ने एक considerable amount of their budget उठाकर पंचायत को, लोकल गवर्नमेंट्स को दे दिया। फिर they worked on the ground, grass root level पर, and they made sure that this is it. Now ये पुराना ही मैप है, बट मैं इसमें कुछ कर नहीं सकता, ये NCERT की पुरानी बुक है। ऑलराइट, सो इमोशनल मत हो जाना। Okay, so the next is Costa Rican approach. Okay, ये कोस्टा, अब ये तो हो गया नेशनल स्टेट लेवल अप्रोच जो हमने देखा है, ये है Costa Rican approach. Costa Rican approach में ऑब्वियसली इंटरनेशनल एक्सपोजर होगा, और उन्होंने इसको ये बात मान लिया कि कोस्टा रिकन ने एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट स्टेप बोला। उन्होंने बोला कि हम ना पैसे खर्चा ही नहीं करेंगे, किस पर? आर्मी पर। आर्मी पे खर्चा करेंगे, बहुत ज़्यादा पैसा वहां चले जाएगा, इंस्टेड ऑफ that money हम उठाकर हेल्थ पे खर्चा करेंगे, एजुकेशन पे खर्चा करेंगे, बाकी फैसिलिटीज प्रोवाइड करेंगे टू द पीपल। और इसी वजह से सारे के सारे अच्छा drinking water, sanitation, nutrition, housing, health, education, इस पर ज़्यादा खर्चा हो गया। एंड सर्टनली आपको रियलाइज होगा अब जहाँ मेहनत करोगे, जहाँ फोकस करोगे, जहाँ एफर्ट डालोगे, वहाँ पर तो तुमको रिजल्ट्स आएँगे। So it is said that Costa Rica is one of the healthiest countries in South of America और South America, and that is the reason. मेहनत करोगे, ढंग से काम करोगे और इन वेल इंटेंशन काम करोगे, you will certainly get the result. So यही था हमारा इस टॉपिक से रिलेशन, और मैंने ये इसलिए पढ़ा because government का एक मेजर रोल है, ओके, एक मेजर रोल है इन मेंटेनिंग हेल्थ। तो कोविड पैंडेमिक आए, पोलियो आए, स्मॉल पॉक्स आए, गवर्नमेंट को इंश्योर करना है और ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि वो हमारी हेल्थ को प्रोटेक्ट करे, मेंटेन करे। गवर्नमेंट को की परेशान, इनफैक्ट अगर सोचा जाए तो राइट टू हेल्थ, ओके, एक तरह से आर्टिकल 21 में word life that is living with choice and dignity में भी आ रहा है। So it is a very important line, okay. An important part of the constitution says that it is a duty of the state to raise the level of nutrition and standard of living and to improve public health. तो दो पार्ट हो गए, एक हो गया कि गवर्नमेंट आर्टिकल 21 में इसको बोल सकती है, मतलब हम लोग इसको मान सकते हैं फंडामेंटल राइट, और अगर तुम्हें नहीं दिल कर रहा कोई बात नहीं, तुम्हारे डीपीएसपी में तो इसको पक्का ही प्रोवाइड करना पड़ेगा in article 47 of the constitution. So article 47 में it is very very important, but simple से फर्क ये है कि आर्टिकल 21 होता तो ये फंडामेंटल राइट होता, under the guarantee of the constitution होता, और अगर ये आर्टिकल 47 में है तो ये डीपीएसपी ये नॉन एनफोर्सेबल है। सिंपल सा मैंने तुमको पढ़ा दिया है और अब हम चलेंगे आगे। Every must one must have understood. तो काफी बोरिंग तरीके से मैं तुमको पढ़ा रहा हूं, लेकिन हमारी गाड़ी चलती जा रही है। तो वो भूली दास्तां जो फिर याद आ गई। क्या हो गया सर? ओह यार, ये बड़ा दुख के वाले दिन वापस याद आ रहे। ओके, तो कोविड नाइनटीन पैंडेमिक, ओके, जो कि पिछले साल और पिछले से पिछले साल, ओके, ने इतना ज़बरदस्त हैवक क्रिएट किया, और अब ऐसा लग रहा था थोड़े टाइम पहले कि मामला थोड़ा बहुत सुलट गया, specially after the vaccination drive all over the world, लेकिन फिर ये एक आ गया है ओ माई गॉड, नहीं omicron, ओके, तो ये omicron, ओमाइक्रॉन, पता नहीं कैसे कैसे नाम है, लेकिन ये जो कोविड नाइन्टीन का पैंडेमिक का वापस हमको रूप दिखने को आ रहा है because of this variant, now it is sending alarm signals all across the world. Okay, Europe में, यूएस में हमको ये सुनने में आ रहा था that large number of cases are happening because of this variant. कुछ लोग बोल रहे थे कि वैक्सीन इफेक्टिव है, कुछ लोग बोल रहे नहीं इफेक्टिव है, कुछ लोग बोल रहे ये लेस इन्फेक्शियस है, ओ सॉरी मोर इन्फेक्शियस है, लेस विरुलेंट है, and vice versa and whatever that be. So अब ये सब बातें हुए, साउथ अफ्रीका से निकला, यहाँ गया, वहाँ गया, एटसेट्रा गया, और ऐसे दस्तक अब हमारे देश में भी दिखाई दे रही है, सुनाई दे रही है। और हमने इस क्लास को स्टार्ट करने से पहले स्टार्ट कर दिया था कि अब अबाउट 200 प्लस केसेस, 236 और, और केसेस हमारे देश में दिख चुके हैं। और जिस तरह से हमारे देश की पॉपुलेशन है, जिस तरह से हमारे यहाँ पर अब थोड़ा सा हम लीनिएंट भी ज़रूरत से ज़्यादा हो गए थे, मास्क नहीं पहनना, सोशल डिस्टेंसिंग खत्म, ओके, मार्केट्स में भीड़ है, etcetera etcetera, the world is opening up. तो ये जब स्प्रेड करेगा तो फिर ओहो, तो पिछली बार से रिलेटेड अगर उतने भी केसेस हो गए तो भी वो बहुत ही भयंकर है। भगवान करे उतना ज़्यादा विरुलेंस ना हो जितना पिछली बार था, लेकिन still we can not be taking these things lightly. So COVID nineteen का पैंडेमिक है और ये पुरानी यादें वापस आएगी। अब सारा का सारा सीन होता है कि कोविड का सो कॉल्ड क्योर तो है नहीं, so we only have one methodology and that is to break the transmission. और ब्रेक द ट्रांसमिशन का ऑटोमेटिक मतलब होता है that you have to prevent this from spreading. और उसका एक ही तरीका है जो कि सजेस्टेड तरीका है, वो है कि आप मास्क पहनो और दो गज की दूरी बनाओ, सोशल डिस्टेंसिंग करो। लेकिन कैसे पॉसिबल होता है यार, बड़ा मुश्किल हो जाता है। So you will really have to go very very very, हमारा पूरा लाइफस्टाइल चेंज होना पड़ेगा, पूरा पूरा मेथोडोलॉजी चेंज होना पड़ेगा। एंड I am sure कि तुम्हें ये बात मालूम है। तो ये पुराने दिन याद आ गए जब मोदी जी ने, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने सबको बोला कि ट्वेंटी सेकेंड मार्च 2020 को कि जनता कर्फ्यू करके देखो। प्रिवेंशन का एक ही तरीका है and we will need to act now and maintain social distance, okay. और फिर जनता कर्फ्यू के बाद एक दिन का हुआ, फिर उसके बाद we went into a lockdown and you know the entire story of it. तो पूरी दुनिया बदल गई। एक मैंने सर ट्विटर में पढ़ा था, ओके, उसमें बोला कि बड़ा अच्छा किसी का व्यू था, बड़ा स्मार्टली जा रहा था, अच्छा तो नहीं था, बड़ा दुखी था, लेकिन बड़ा उसे इम्पोर्टेंट था कि आगे आने वाले वक्त में दुनिया को प्री कोविड और पोस्ट कोविड फेज से नाम से जाना जाएगा कि एक प्री कोविड भी टाइम था, एक पोस्ट कोविड भी टाइम था। सो मोदी जी ने हमारे देश को बोला कि आप लोग घर में रहो, ओके, और कोशिश करेंगे हम ये जो सोशल डिस्टेंसिंग होगी, धीरे धीरे ट्रांसमिशन चेन टूटेगी और हम लोग इसको प्रोग्रेस करके निकल जाएंगे। बहुत सारी जद्दोजहद के बावजूद, okay, we face large number of cases, large number of deaths in this country. लेकिन अब फिर से ये चैलेंज आया है, तो हमको थोड़ा बहुत रिवाइज करना पड़ेगा। रिवाइज इसलिए पड़ेगा बिकॉज एक समझदार आदमी ने कहा था history has a repetition cycle, okay, history repeats itself. तो अगर तुम इसको ये देखोगे तो जनवरी ट्वेंटी ओके, ट्वेंटी सेकेंड जनवरी, ये पिछले साल की खबरें हैं, ओके, तो ये जनवरी ट्वेंटी सेकेंड जो है, तब प्रैक्टिकली हमारे पास केसेस बहुत कम हुआ करते थे, लेकिन फिर ऐसे स्पीड में बढ़ा, ओके, इतनी स्पीड में बढ़ा कि हमको लगा था कि जब 89 केसेस डबल डिजिट में केसेस, और तब इटली में इतना ज़्यादा केसेस थे, लेकिन in some time we surpassed almost everyone, okay, because ये बहुत रैपिड स्प्रेड होता है। So the government is not taking any chances कि यार अभी तो सिर्फ 200 केसेस है, क्या होगा, बिकॉज ऐसे ही हुआ था लास्ट टाइम भी, and we don't want to take a chance on this part at all. So history has a tendency to repeat itself, और यही चांस हम नहीं चाहते। तो मैं यहाँ पर साइंस एंड टेक्नोलॉजी नहीं पढ़ा रहा हूँ। अगर तुम्हें ऐसा लगने लग गया कि सर ना साइंस एंड टेक्नोलॉजी पढ़ाएंगे, मैं क्यों पढ़ाऊंगा साइंस एंड टेक्नोलॉजी, मैं तो polity गवर्नेंस एंड आईआर पढ़ाऊंगा। तो मैं चला अपनी देश में, कहां पर, मेरे कंफर्ट जोन में, Relevant laws में। मुझे नहीं आता ये omicron वेरिएंट और डेल्टा वेरिएंट, ये सब मैं नहीं पढ़ा रहा। मैं पढ़ा रहा हूं relevant laws which are related to covid management. क्या मतलब? covid management को मैं covid management नहीं बोलता। covid management एक तरह की हेल्थ केयर मैनेजमेंट थी। कोविड एक तरह से मैनेजमेंट को हम Pandemic Management या फिर एपिडेमिक Pandemic Management बोल सकते हैं। तो मैंने कोई भी गवर्नमेंट जिसकी जिम्मेदारी है कि वो हमारी इस सिचुएशन से हमको निजात पाए या हमें दिलवाए, तो वो कैसे करेगा जब तक यूनियन गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के पास कोई रेलेवेंट लॉ नहीं है, उनके पास पावर ही नहीं है, तो वो हमारे हमारी रक्षा कैसे करेंगे। तो स्पाइडरमैन में बोलते हैं ना, with great powers come great responsibilities. तो with great responsibilities you should also have great powers, very important. So पहले as a student of polity, as a student of governance, as a student of law, as a student of the constitution, हमको पढ़ना पड़ेगा some relevant laws which are related to pandemic management. तो अब तक तुम अच्छे से बोर हो गए होंगे, तुम अगर बेहोश नहीं हुए होंगे तो कम से कम तुम्हारी पलकें भारी भारी हो रही होंगी, तुम्हें नींद आ रही होगी। कोई बात नहीं, ये और बोरिंग होगा, पत्ता हो, हद हो गई है। सो पहला हम करेंगे the epidemic diseases act of 1897। तो पहला लॉ हम करेंगे epidemic diseases act of 1897, amongst the laws which are relevant, which are relevant for dealing with a situation like the COVID-19 pandemic. तो हमारा पहला लॉ है एपिडेमिक डिजीजेस एक्ट ऑफ 1897, और ये epidemic diseases act of 1897 as the name suggest deals with the different types of arrangement and the powers जो गवर्नमेंट को चाहिए होती है जब एक एपिडेमिक स्प्रेड कर जाता है। लॉ की प्रॉब्लम कुछ और है। लॉ की प्रॉब्लम यह है कि लॉ ना इमोशनल नहीं होता।
I know law will always require some kind of exact definitions. So let us go with the exact definitions of Epidemic Diseases Act of 1897. So मैं यहाँ पर पढ़ूंगा और अगर तुम्हें नींद नहीं आ रही होगी तो तुम भी मेरे साथ पढ़ो। ऑलराइट, तो ये है Epidemic Diseases Act of 1897, an act to provide for the better prevention of spread of dangerous epidemic diseases. ये जरा लाइन नोटबुक में लिख लो। कैसे लिखे, हम तो सो गए थे, कोई बात नहीं, उठ जाओ एक बार, एक बार लिखो, an act to provide for the better prevention of the spread of dangerous epidemic diseases. और ये है शॉर्ट टाइटल एंड एक्सटेंड, और ये है पावर टू, इसको छोड़ दो, ओके, सो ये पहले वाला छोड़ दो, अब दूसरा पढ़ो सीधा, power to take special measures and prescribe regulations as to dangerous epidemic diseases. तो अगर तुम्हें ये अंग्रेजी बहुत ही कठिन लग रही है तो मैं सिंपल सी बात बता रहा हूँ कि सरकार अपने आप को पावर दे रही है to make certain special regulation, certain take certain steps to deal with certain epidemic diseases, महामारी जिसे बोला जाता है। When at any time, ओहो इंपॉर्टेंट लाइन, रुको, इंपॉर्टेंट लाइन है तो कलर होना जरूरी है। When at any time the state government is satisfied that the state or any part is threatened with an outbreak of any dangerous epidemic disease, the state government, if it thinks that sadharan provisions of the law, ordinary provisions of the law are insufficient, nakafi hai for the purpose, may take or require or any empower any person to take such measures and by public notice prescribe such temporary regulations to be observed by the public or by any person or class of person as it shall deem necessary to prevent the outbreak of such a disease or the spread thereof, and may determine in what manner and by whom any expenses incurred, including compensation, shall be defrayed. तुम में से अगर जो जो अभी तक बचा हुआ है, ओके, जिस जिसको ऐसा लग रहा हो कि अभी भी वो होश संभाल के बैठा हुआ है, वो समझने की कोशिश करे कि ये हुआ क्या। हाँ बता दो यार, इससे पहले कि झटका ही लग गया कि क्या हो क्या गया, इतना बड़ा लॉ पढ़ा दिया। अब चक्कर क्या है कि एक स्टेट गवर्नमेंट होती है, वेरी गुड, और वो जो स्टेट गवर्नमेंट होती है, रुको यार मैं इसको कलरफुल बनाता हूँ, ऐसे तुम्हारी लाइफ इतनी बोरिंग कर दी मैंने। तो जो स्टेट गवर्नमेंट होती है वो उसको बोला है कि भाई अगर आपको यू आर सेटिस्फाइड, ओके, अगर आपको ये विश्वास है कि आपका या तो पूरा का पूरा स्टेट या उसका कोई पार्ट, ओके, वहाँ पर या तो कोई disease which is an epidemic disease, महामारी, वो फैल गई है या फैलने का चांस लग रहा है, और जो ये डिजीज है उसका कंट्रोल पॉसिबल ही नहीं है अंडर ऑर्डिनरी लॉज, यानी कि साधारण जो कानून जो इस टाइम पर ऑर्डिनरी लॉज इन फोर्स है उससे काम नहीं चल रहा है, तो state government is empowered under section 2 कि या तो वो खुद या किसी और अथॉरिटी को वो एम्पावर कर दे कि तुम ना स्पेशल मेजर्स लो, स्पेशल रेगुलेशंस पास करो, तो ताकि इसको हम कंट्रोल कर पाए, या तो उसके स्प्रेड को या फिर उसके आउटब्रेक को। कितना सिंपल सा था, नो प्रॉब्लम। सो ये है सेक्शन 2 जो इंपॉर्टेंट पार्ट है कि एपिडेमिक डिजीजेस एक्ट में स्टेट गवर्नमेंट को पावर मिल जाती है to take such steps as it may deem necessary to prevent the outbreak of such a disease in the or the spread thereof, and also may determine in what manner and by whom any expenses incurred, including the compensation of any, may be defrayed. समझ में आया तो आगे चलते, तो आगे चलेंगे तो ऐसा नहीं है ओके कि ये सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट के लिए ही बना हुआ एपिडेमिक डिजीजेस एक्ट है। ये epidemic diseases act of 1897 central government को भी कुछ पावर्स देता है। सेम लाइन को चेंज करेंगे, म्यूटाटिस म्यूटेंडिस करेंगे। When the central government is satisfied is satisfied that India or any part thereof of is visited or threatened with an outbreak of any dangerous epidemic disease, and that the ordinary provisions of the law for the time being in force are insufficient to prevent the outbreak of such a disease or the spread thereof. The central government may make measures and prescribe regulations for the inspection of any ship or vessel leaving or arriving at any port in the territories to which this act extends, and such detention thereof of any person intending to sail therein or arriving there as may be necessary. आपको लग रहा होगा ये थोड़ा सा सेक्शन 2 से अलग है, बिल्कुल सही बात है, बिकॉज वो स्टेप्स स्टेट के अंदर लिए जा रहे थे। सेंट्रल गवर्नमेंट उन स्टेप्स को देखेगी कि देश के बाहर से तो कहीं उठा के कोविड लेकर कोई नहीं आ गया प्लेन में बैठ के या शिप में बैठ के, और इसी वजह से तुम्हें मालूम है इंटरनेशनल ट्रैवल बंद कर दिया गया था। क्यों? क्योंकि section 2A of epidemic disease act central government को ये करने को एम्पावर करती है। और ये बहुत सिंपल सी बात है, इसमें शिप लिखा है, वेसल लिखा है, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। आइडिया ये कि इंटरनेशनल ट्रैवल बंद किया जा सकता है, क्वारंटाइन किया जा सकता है, उनको बोला जा सकता है आप वैक्सीनेशन लेकर आओ, हम रैपिड RT-PCR टेस्ट करेंगे रैंडमली, नहीं तो हम तुमको आने नहीं देंगे, etcetera etcetera. All these things can be done.
Under section 2A of Epidemic Diseases Act. मेरे ख्याल से तुमको सारी सारी चीजें तुम्हारी आँखों के सामने से गुजर रही होगी, ये न्यूज वो न्यूज, लेकिन आज तुमको समझ में आ गया होगा कि ये न्यूज वो न्यूज कितनी रेलेवेंट है with relevant to law and with relevant to और रेलेवेंस टू polity. तो पढ़ते हैं ऐसे, ओके, बहुत ही बोरिंग तरीके से पढ़ा जाता है, एकदम बोरिंग होके पढ़ा जाता है, लेकिन इन डेप्थ पढ़ा जाता है। सो ये है पेनल्टी, अगर तुमने नहीं बात मानी तो सेक्शन 188 ऑफ इंडियन पीनल कोड तुम्हारे ऊपर लागू हो जाएगा। बात मान लेना, समझदारी की बात इसी में ही है। और द सिंपल यहाँ पर है कि इस दौरान पर एपिडेमिक डिजीज एक्ट जब एक्टिव होता है तो जो भी कोई भी सरकारी ऑफिसर होता है या यूनियन गवर्नमेंट का ऑफिसर होता है, वो जो कुछ भी स्टेप्स लेगा, अगर वो इन गुड फेथ ले रहा होगा, ओके, तो तुम लोग ऐसा कोई बदमाशी कर रहे होंगे, तुम लॉकडाउन के टाइम पे इधर उधर भाग रहे होंगे और किसी पुलिस वाले ने तुमको डांट दिया, ओके, तो तुम ये नहीं बोल सकते कि मैं तेरे ऊपर केस कर दूँगा। वो बोलेंगे नहीं यार, मैं तो गुड फेथ में डांट रहा था। वाई? बिकॉज ये मेरे को प्रोटेक्शन देता है सेक्शन 4। ऑलराइट, तो सिर्फ डांट का मतलब डांट नहीं हो सकता, कुछ और भी हो सकता है। The point here is it should have been done in good faith. Okay, everyone must be absolutely clear with Epidemic Diseases Act of 1897. तो थोड़ा बहुत लॉ रटना अलग होता है, लेकिन उसको समझने के लिए तुम्हें थोड़े बहुत ऑर्डर्स भी देखने चाहिए, तुम्हें समझ में आना चाहिए कि ये हो क्या रहा है। जब इतनी बोरिंग लाइफ चली रही है तुम्हारी, तुम इतना ज़्यादा boring polity पढ़ ही रहे हो तो थोड़ा सा और ही पढ़ लो। तो ये है एक आदेश, ऑर्डर, महामारी रोग अधिनियम 1897, 1897, इसी को अंग्रेजी में बोलेंगे एपिडेमिक डिजीजेस एक्ट ऑफ 1897 के तहत बिहार महामारी रोग कोविड 19 नियमावली 2020 के आलोक में प्रधान सचिव स्वास्थ्य विभाग बिहार सरकार। सर आपने बिहार सरकार क्यों बोला? बिहार सरकार से मेरा कतई मतलब बिहार से नहीं था, मेरा मतलब स्टेट से था। स्टेट सरकार के, स्टेट गवर्नमेंट के आदेश फला फला द्वारा कोरोना वायरस के संक्रमण स्प्रेड को रोकने एवं नियंत्रण को लेकर महत्वपूर्ण निर्देश जारी किए गए। मेरी तो आँखें इमोशनल हो गई है, क्या हो गया? आँखें क्यों इमोशनल हो गई? इमोशनल नहीं होगी, इमोशनल होने वाली बात है, क्या हो गया? देखो क्या लिखा हुआ है, When at any time the state government is satisfied that the state or any part thereof is visited by or threatened with an outbreak of any dangerous epidemic disease, the state government, if it thinks that the ordinary provisions of the law for the time being in force are insufficient for the purpose, may take May take, पढ़ो बेटा पढ़ो, or require or empower any person to take such measures by public notice, prescribe such temporary regulations to be observed by the public or any person or class of person as it shall deem necessary to prevent the outbreak of such a disease, including the spread thereof, and may determine in what manner and to whom any expenses. तो जो निर्देश दिए जा रहे हैं वो बिहार गवर्नमेंट की तरफ से दिए जा रहे हैं, उसमें आप ऑटोमेटिकली देख सकते हो दिनांक 31 मार्च 2020 तक जिले के सभी शॉपिंग मॉल, जिम, स्पा को बंद किया जाता है। हो हो क्या होता है, ये अलाउड है? अच्छा, दिनांक 31/3/2020 तक जिले में पारिवारिक समारोह सहित सभी समारोह, कार्यक्रम, सभा, जुटान, वैवाहिक ऐसे के अधिकतम 50 व्यक्तियों को भाग लेने की अनुमति होगी, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। कहां से आया? एपिडेमिक डिजीजेस एक्ट ऑफ 1997। तो ये था बिहार में। और जो लोग इंग्लिश में पढ़ना चाहेंगे तो तेलंगाना का पढ़ लेते हैं, एपिडेमिक डिजीजेस एक्ट ऑफ 1897 और एपिडेमिक डिजीजेस एक्ट ऑफ 1897 के अंतर्गत के under Telangana epidemic diseases COVID 19 regulation, health and family welfare ने नोटिफिकेशन किया, whereas the state government is satisfied. Line कितने बार पढ़ूंगा, नहीं नहीं नहीं, अब तो याद हो गई होगी तुम्हें। Whereas the state government is satisfied that the state of Telangana is threatened with the spread of COVID-19 virus. कुछ याद ही आ रहा होगा तुमको, section 2 of Epidemic Diseases Act, exact वही कॉपी पेस्ट आ रहा है, which has already been declared as pandemic by the World Health Organization, and it is therefore necessary to take certain measures and empower certain officers of the state government to take all such measures as may be necessary to contain spread, so on and so forth. समझ में आया पढ़ते कैसे? बहुत ही बोर हो गए सर, हम बिल्कुल सो रहे हैं, सोते सोते पढ़ लो, कोई टेंशन नहीं है। ऐसे ही तुमको मिलेगा ऑफ ऑलमोस्ट एवरीवन। हर स्टेट ने इसको पास किया था। In the exercise of powers conferred by the Delhi epidemic COVID-19 regulations under the Epidemic Diseases Act of 1897, the following directions are given. All private sector offices are advised to allow their officers and employees to work from home till 31st March 2020. पता हो यार, तो कल्चर ही बन गया था WFH, क्या work from home. General public is advised to remain at home, particularly senior citizens, person affecting with hypertension, diabetes, respiratory disease. मेरे को इतना ज्यादा नहीं पढ़ना होता, मुझे दो ही चीजों से मतलब है। ये रेगुलेशंस निकलेंगी हर स्टेट गवर्नमेंट से, हर स्टेट गवर्नमेंट इस रेगुलेशन को पास कर रही है under epidemic diseases act of 1897। बहुत ही सॉलिड पढ़ाई हो रही है। तुम्हें अब क्वेश्चन आएगा prelims में, तुम्हें अब क्वेश्चन आएगा मेंस में, तुम्हें क्वेश्चन आएगा इंटरव्यू में, बिंदास आंसर करना।
सो, ऐसा नहीं है कि तुमको सिर्फ ऐसे छोटे छोटे स्टेप्स ही लेने पड़ेंगे। सो, आपको स्कूल्स बंद करवाने हैं तो भी आप ऐसे ही कर सकते हो। In the exercise of powers conferred by Delhi epidemic diseases COVID nineteen regulation 2020 under the epidemic disease act of 1897। तो मेरे ख्याल से मैंने इतने बार समझा दिया होगा, अब तुम गलती नहीं करोगे। All educational institutions including teaching and non teaching colleges, I T Is, polytechnics, government aided, private, MCD, NDMC, Delhi Cantt board, universities, private coaching centres, private coaching centers also, tuition centers in NCT of Delhi shall remain closed. तो ये एपिडेमिक डिजीज एक्ट इस तरह से ना ऐसे नहीं निकलता कि ये रेगुलेशंस होते हैं तो भैया आज के बाद स्कूल खुलेंगे ही नहीं। हाँ, ये तो लिखा ही नहीं, लिखा नहीं होता बेटा, लॉ पढ़ना पड़ता है। ओके, लॉ पढ़ने के लिए एक स्पेशल नजरों की जरूरत होती है और वो नजरें मैं तुमको दूंगा। तो मैं तुम्हें दूंगा एक दिव्य दृष्टि उपकरण। वो क्या है? वो होता है पढ़ने की तरीका with such temporary regulations. Law पढ़ना आना चाहिए बेटा, टॉपर बनने के लिए कुछ स्पेशल नजरों की जरूरत होती है और वो मैं तुम्हारे को दूंगा in the form of training. ज्यादा देर का इंतजार मत करना, you use the code SIDLIVE, S I D L I V E, और मेरी क्लासेस ज्वाइन करो, तुम्हें मैं बताऊंगा टॉपर बनते कैसे। सो, ये है टेम्पररी रेगुलेशंस होते हैं, ये इनकी मर्जी होगी स्टेट गवर्नमेंट की कि हमें ऐसा लगता है कि स्प्रेड हो रहा है, कर लो रेगुलेशन। हमें लग रहा है कि रेगुलेशंस होने के बाद अब स्प्रेड कंट्रोल हो गया या आउटब्रेक कंट्रोल हो गया, छोड़ दो रेगुलेशन। तो ये कंप्लीटली, कंप्लीटली टेम्पररी होता है and completely in the hands of the government होता है। सो ये मैंने ऐसे को कितने सारे एग्जाम्पल्स दे दिए, ओके, कि एपिडेमिक डिजीजेस है, ऑथोराइज पर्सन को क्या करना है, नॉन ऑथोराइज को पर्सन, और ऐसे करके डेट आती जाएगी और गवर्नमेंट की रेगुलेशंस आती रहेगी और एपिडेमिक डिजीजेस एक्ट चलता रहेगा। पता हो सिनेमा हॉल भी बंद कर दिए, ओहो, तो सिनेमा हॉल्स भी बंद हुए, न्यूज बंद, सॉरी द स्कूल्स बंद हो गए, वर्क फ्रॉम होम हो गए। ये तुम नोटिस करोगे कि एक के बाद एक ऑर्डर्स आते जा रहे हैं and all of them are coming under the same idea of COVID nineteen regulations 2020। अब ऑब्वियसली वो 2020 था, under the epidemic disease act of 1897। So ये हेडलाइंस है, ओके, तो ये लाइव लॉ न्यूज नेटवर्क से एक हेडलाइंस देखी थी, बहुत ही अच्छी तरह से उन्होंने इसको डिस्क्राइब किया। ओके, उन्होंने बोला COVID nineteen Delhi government invokes epidemic diseases act to ban gathering of 50 और मोर पर्सन एटसेट्रा। वर्ड क्या है? इनवोक्स, यानी कि they are using which one? Epidemic diseases act of 1897। बहुत ही नाइसली तुमने पढ़ लिया और हमारे सिटी में, हमारे स्टेट में लग गया लॉकडाउन। और ऐसा नहीं है कि हमारी सिटी में लग गया, ओके, ये करीब करीब पूरे कंट्री में शायद ही कोई ऐसा एरिया रहा होगा जहां पर ये लॉकडाउन नहीं लगा। ये तो अर्ली डेज ऑफ कोविड नाइनटीन थे, तो ये तब का स्क्रीनशॉट है कि तब तो कुछ स्पेसिफिक डिस्ट्रिक्ट्स में लगा। अब तुम्हें फिर मन में विचार आ रहा होगा कि आप पूरे के पूरे स्टेट में एक साथ नहीं लगाओगे ना। क्यों? क्योंकि मैंने तुम्हें दिव्य दृष्टि उपकरण दिया है, तुम लॉ को ध्यान से देखना स्टार्ट करो, आदत बनाओ। क्या लिखा है? State government, when at any time the state government is satisfied, the state or any part thereof. ओहो, अब तो मेरे को लगता है तुम जाके नया चश्मा लगवाओगे कि लॉ को कितने ध्यान से देखना पड़ता है, और ऐसे बनते हैं toppers. Okay, it can be either the entire state और उसका एक पार्ट भी। तो अगर मैं तुम्हें ये मैप दिखाऊं तो तुम्हें इस मैप से अंदाजा हो जाएगा कि जो डिस्ट्रिक्ट्स थे पहले पहले, ये शुरू शुरू का पार्ट था जब ये पैंडेमिक स्टार्ट ही हुआ था, लॉकडाउन लगने स्टार्ट हुए, तो सब जगह नहीं लगाया। तो इवन गुजरात में, कच्छ में, राजकोट में एटसेट्रा, भीलवाड़ा, झुंझुनू, सीकर, जयपुर, हरियाणा में भी कुछ जगहों पे था, दिल्ली ऑब्वियसली बहुत जल्दी पूरा कवर अप हो गया, उड़ीसा में सिर्फ एक ही जगह पे, छत्तीसगढ़ में एक ही जगह पे, मध्य प्रदेश में एक ही जगह पे, and so on and so forth. But जैसे जैसे ये स्प्रेड होता जाएगा, ओके, वो ये बढ़ाया जा सकता है, और जैसे जैसे कम होगा ये धीरे धीरे कम किया जा सकता है। ये सब कुछ कहां से आ रहा है? Section 2 of epidemic diseases act of 1897। अब तक तुम में से बहुत सारे लोग इस बात से कन्विंस हो गए होंगे कि ये क्लासेस काफी बोरिंग है। हाँ सर, बहुत बोरिंग हो रही है, नींद आ रही है, कितनी देर से हम इसी चीज को पढ़ रहे हैं। बट वो टॉपर्स जो होते हैं वो ऐसे ही पढ़ते हैं, ताकि यूपीएससी तुम्हें कोई भी क्वेश्चन लेफ्ट से घुमा के, राइट से घुमा कर, गूगली बनाकर, चॉकलेट में मिलाकर, कैसे भी खिलाए, तुम ये गलत ना करो। And that is the entire context of Epidemic Diseases Act of 1897। मुझे लगता है इससे रिलेटेड जितने क्वेश्चंस होंगे होपफुली तुम आंसर दे पाओगे। और इससे रिलेटेड एक और लॉ है, लॉ नंबर टू। लॉ नंबर टू जो है वो है disaster management act of the year 2005। So अब हम करेंगे disaster management act of the year 2005। तो एपिडेमिक डिजीजेस एक्ट बहुत पुराना है, 1897, अंग्रेजों के जमाने का लॉ है। मैं तुम्हें लास्ट में जाते जाते अगर तुम में थोड़ी बहुत भी ताकत होगी कुछ भी और पढ़ने की, अगर इस वीडियो के अंत में ऐसा लगेगा कि तुम में थोड़ी बहुत हिम्मत बाकी है तो मैं तुम्हें उसके बारे में भी बता दूंगा। लेकिन तुम ये रियलाइज करोगे कि वो एक कॉलोनियल लॉ है, राइट, 1897 का। यस, उसमें थोड़ी बहुत अमेंडमेंट्स हुई है after independence also, but the One which is very very recent is the Disaster Management Act of 2005, जिसके एजेस में वर्क करता है the National Disaster Management Authority NDMA, which is actually under the control of the Prime Minister himself. Okay, so ये DMA of 2005 हम पढ़ेंगे और DMA of 2005 में तुमको सीधा सीधा लॉ ही पढ़ा देता हूँ, क्या याद रखोगे तुम भी। सो, तुम्हें भी मेरी याद आएगी और मैं भी तुमको ये बात बता देता हूँ। तो ये है 26 दिसंबर 2005 का पास हुआ लॉ, लेजिस्लेटिव डिपार्टमेंट यानी कि गैजेट ऑफ इंडिया में लिखा हुआ। The following act of the parliament received the assent of the president on 23 December 2005। कितना कोइंसिडेंटल है, क्या हुआ कि मैं जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं वो भी 23 दिसंबर ही है। वाह वाह वाह, बहुत ही बढ़िया, बताओ कितना ही कितना कोइंसिडेंटल है। So the Disaster Management Act of the year 2005, an act to provide for the effective management of disasters and for matters connected therewith or incidental thereto. कितनी बड़ी बात है। An act to provide for the effective management of disasters and for matters connected therewith and incidental thereto. An act to provide for the effective management of disasters. अब मैंने अगर चौथी बार पढ़ दिया तो तुम लोग तो मेरे को ऐसे घर पे आकर बोलोगे सर ऐसे करो नींद की गोली दे दो। An act to provide for effective management of disasters. हाँ, तुम समझ नहीं रहे थे कि मैं एक्चुअली कर क्या रहा था। डिजास्टर मतलब क्या? यस, मैंने तुम्हें पहले भी बोला था, कोई भी स्टैट्यूट होता है उसको डिजास्टर हो, एपिडेमिक हो, डिजीज हो, वेलफेयर हो, कोई भी वर्ड है उसको डिफाइन करना जरूरी है। सो हम पढ़ेंगे disaster. Disaster means a catastrophe, a mishap, a calamity or grave occurrence in any area arising from natural or man-made causes or by accident or negligence which results in substantial loss of life or human suffering or damage and destruction of property or damage to or degradation of environment and is of such a nature or magnitude as to be beyond the coping capacity of the community of the affected area. तुम नोटिस करोगे कि law is a thorough profession. Okay, law में कोई भी स्कोप छोड़ा नहीं जाता। वैसे कोशिश की जाती है बिल्कुल भी ना छूटे, लेकिन अगर बहुत कम छूट भी जाए तो उसको हम बाद में अमेंडमेंट से ऐड कर लेते हैं। बट आमतौर पर जब लॉ बनाया भी जाता है तो उसको कवर कितने अच्छे तरह से किया जाता है। ये कैटास्ट्रफी हो सकता है, मिसहैप हो सकता है, कोई भी नेचुरल हो सकता है, मैन मेड हो सकता है, एक्सीडेंट से हो सकता है, किसी की गलती की वजह से हो सकता है, जिससे जान माल की या एनवायरनमेंट की या प्रॉपर्टी की या डिग्रेडेशन ऑफ एनवायरनमेंट की की चांस हो या हुआ हो, और उस मैग्नीट्यूड का वो इतना बड़ा मैग्नीट्यूड इस स्केल पे हुआ होता है कि वहाँ की जो लोकल जनता है या वहाँ की जो लोकल पॉपुलेशन है वो उसको अपने आप से कंट्रोल नहीं कर पाई। तो तुम्हारे यहाँ पर अगर कोई ऐसे छोटी मोटी घटना हो जिसको कि आस पड़ोस में मिलकर हम लोग सॉर्ट सॉर्ट आउट करेंगे, या गांव में कोई प्रॉब्लम होगी उसको सॉर्ट आउट करेंगे, उसको हम एनडीएमए को फोन नहीं करेंगे, यानी कि हम National Disaster Management अथॉरिटी की हमें जरूरत नहीं पड़ेगी, हमें डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट ऑफ 2005 की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन बाकी सब केसेस में हमें डिजास्टर मैनेजमेंट करना पड़ेगा। सो डिजास्टर मैनेजमेंट कैसे करना पड़ेगा? इट मीन्स कंटिन्यूस, ओके, मुसलसल and integrated process of planning करनी पड़ेगी, ऑर्गेनाइजिंग करनी पड़ेगी, कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा, इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। क्या करना है? कोई ऐसा डिजास्टर होने वाला है तो क्या हम उसको प्रिवेंट कर सकते हैं? ऐसे बहुत सारे आपने नोटिस किया होगा, बोलते हैं बांध होता है, जो डैम होता है उसमें लीकेज होनी स्टार्ट हो गई है, या फिर वाटर लेवल्स राइज करने लगा है, या कोई क्रैक आ रहा है, तो उसको हम पहले से भी रोक सकते हैं। मिटिगेशन और reduction of risk at any disaster और सिवियरिटी, कैपेसिटी बिल्डिंग, ओके, कि हमारे स्टेट या वहाँ के जो रिसोर्सेज हैं उनके पास रेडी हो, एम्बुलेंसेज हो, हेलीकॉप्टर्स हो, प्रिपेयर्डनेस, ये तो आपको तुम्हें मालूम ही है कि एक पूरा डिजास्टर मैनेजमेंट फोर्स बना दी जाती है, ओके, और उसकी ट्रेनिंग ही होती है। सो एनडीआरएफ की टीम्स निकल जाती है, राइट, कि वो ये एनडीआरएफ की टीम्स जाती कैसी है? जाते इसलिए बिकॉज वो लोग प्रिपेयर होते हैं, प्रॉम्प्ट रिस्पॉन्सेस होते हैं फॉर एनी थ्रेटनिंग डिजास्टर, और चेक भी करना होता है कि इसका कितना मैग्नीट्यूड होता है, क्या ऐसा तो नहीं कि हमें ऊपर ऊपर से दिखाई दे रहा है और अंदर कुछ और ही भयंकर हो चुका है। फिर of course evacuation, rescue and relief and rehabilitation and reconstruction. तो ये सारी चीजें जो होती है ये सब डिजास्टर मैनेजमेंट में काउंट होते हैं। So when I look at disaster management, right, ये सब disaster management act of year 2005 से निकला है। So this is a very important element कि डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट ऑफ 2005 से निकला हुआ ये पार्ट है। इन अदर वर्ड्स ये सब लीगल है, ये सब स्टैट्यूटरी है और इसी को फॉलो करेगी government in any kind of disaster which will include which will include covid. So मैं तुम्हें फिर से कुछ ऑर्डर्स दिखा रहा हूं। बहुत सारी चीजें क्या होता है, क्योंकि तुम लोग बनने वाले हो आईएएस ऑफिसर, तो तुमको पता चलना चाहिए कि कैसे ऑर्डर्स आते हैं, फिर ये तुम कभी भूलोगे नहीं। तो ये एक ऑर्डर है, ओके, और हम मैं ऑर्डर पढ़ के दिखाता हूं। The World Health Organization has declared corona COVID nineteen disease as a global pandemic. ये ऑर्डर है, तो ये गवर्नमेंट ऑफ केरला का एक ऑर्डर है। The government of Kerala has declared it an epidemic.
and a state specific disaster, all government machineries are in full swing operation to check the large scale transmission of the virus and to avert the unprecedented catastrophe that its community spread may bring. अब ध्यान से सुनो, अब बिल्कुल ध्यान से पकड़ के रखना, ओके। अगर गलती से भी मिस हो गया तो सारा का सारा खेल मेरा वापस रिपीट करूंगा मैं, वापस रिपीट करना पड़ जाएगा मुझे। तो इसको मैं अभी ध्यान से समझता हूं। इसमें लिखा है, as the state government of Kerala is satisfied that there is a strong possibility of a widespread outbreak of the novel coronavirus COVID-19 in the state of Kerala, regulations have been issued as per section 2 of the Epidemic Diseases Act of 1897 and empowered the DCs and the DMs to enforce the regulation. अब ये वाला वो था जो मैं तुमको ऑलरेडी पढ़ा चुका था, the Epidemic Diseases Act of 1897 और उसमें से निकलने वाले रेगुलेशंस जो कि स्टेट गवर्नमेंट ने रिलीज किए। तो एक पार्ट तो ये था और उन्होंने एम्पावर कर दिया district collectors and district magistrates को कि तुम ये एनफोर्स करना। अब आगे चलेंगे, अब इसी ऑर्डर का नेक्स्ट पार्ट पढ़ेंगे और तुम्हारे मुंह से निकलेगा आहा, क्या हो गया सर, आहा, क्योंकि तुम्हें सब समझ में आ जाएगा। अब इसी के आगे गए, as the National Disaster Management Authority is satisfied. रुको, लाइन कनेक्ट करते हुए जाओ, ऐसे नहीं मजा आएगा। लाइन कनेक्ट करना है, यस, कैसे लाइन कनेक्ट करना है, ध्यान से देखते जाओ। लाइन कनेक्ट करना है, ओके, तो लाइन कनेक्ट करेंगे। एज the connect करो, connect. Who is satisfied? State government of Kerala is satisfied. Who is satisfied? National Disaster Management Authority is satisfied that there is a strong possibility of widespread outbreak of novel coronavirus in the state of Kerala. अरे क्या हो गया? Connect. Connection that the country is threatened with the spread of COVID-19 epidemic and has considered it necessary to take effective measures to prevent its spread across the country. यहां पर क्या है? State of Kerala. यहां पर क्या है? Country. And there is a need for consistency in the application of implementation of various measures across the country while ensuring maintenance of essential services and employees, including health infrastructure. आहा हा हा, बेटा पढ़ते टॉपर्स ऐसे है। Ministry of Home Affairs of India यानी कि यूनियन गवर्नमेंट, यानी कि यूनियन गवर्नमेंट। यहां पर कौन है? यूनियन गवर्नमेंट। यहां पर कौन है? State government of Kerala has issued guidelines. Okay, Has issued regulations to all state and union territory governments, to all district collectors and district magistrates and authorities with directions for the strict implementation for a period of 21 days, etc. Line समझ में आई या नहीं समझ में आई? ऐसे बनते हैं टॉपर्स। कैसे बनते हैं टॉपर्स? ये आया तुम्हारे पास फ्रॉम, ये आया तुम्हारे पास from epidemic diseases act, okay, of 1897 से, और ये आया तुम्हारे पास from the National Disaster Management Act और the disaster management act. So इसको समझने की कोशिश करो और इसको कनेक्ट करो, और तब तुम्हें कोई भी एमसीक्यू आएगा तुम्हें घबराहट नहीं होगी। तो ये आ रहा है स्टेट, ये रेगुलेशंस पास करेगा, ये ऑर्डर्स देगा, निर्देश देगा किसको? तुम्हें, तुम्हें मतलब जब तुम अगले साल आईएएस ऑफिसर्स बनोगे, डीएम या डीसी या फिर to any other authority, to any other authority भी हो सकता है ये, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। ऑलराइट, तो ये हो गया स्टेट रेगुलेशंस दिया कौन से लॉ में? अरे कैसी गलती कर सकते हो तुम? एपिडेमिक डिजीजेस एक्ट ऑफ 1897 में। वेरी गुड। क्यों भाई, क्यों किया? क्योंकि हमको ऐसा लगा, हम कौन, हम कौन, हम स्टेट गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट को ऐसा लगा कि कोविड नाइनटीन या फिर कोई ऐसा एपिडेमिक स्प्रेड हो गया है। कहां स्प्रेड हो गया है? स्टेट में। अच्छा, और पार्ट ऑफ स्टेट में। वेरी गुड। और ये जो नीचे लिखा हुआ है, ओके, तो मैं इसको जो नीचे लिखा हुआ है इसको सेम चेंज करेंगे, ठीक है। तो इसको हम थोड़ा सा चेंज करेंगे। कैसे चेंज करेंगे? अगर मैं एपिडेमिक डिजीज एक्ट की जगह डीएमए ऑफ 2005 बनाऊं तो ये हो जाएगा कंट्री, यानी कि यूनियन गवर्नमेंट, यानी कि National Disaster Management अथॉरिटी। ये गाइडलाइंस देंगे। क्या देंगे? गाइडलाइंस। किसको देंगे? स्टेट्स को। स्टेट्स को देंगे या यूनियन टेरिटरीज को। क्यों देंगे? ये आमतौर पे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स से जो गाइडलाइंस निकलेगा, ये गाइडलाइंस क्यों होगा? बिकॉज एनडीएमए सेटिस्फाइड है। क्या सेटिस्फाइड है? कि देयर इज अ प्रॉब्लम। कहां पर? पूरे कंट्री में। आर यू अंडरस्टैंडिंग? और ये कहां से आया सर? ये आया डीएमए ऑफ 2005, यानी कि डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट ऑफ 2005। ऐसे पढ़ते हैं सब्जेक्ट को, ओके, तब तुम बनते हो टॉपर। अब पढ़ेंगे हम आगे। सो, अगर मैं मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का, ओहो लो, तो let us hear straight from the horse's mouth. Okay, so government of India ministry of home affairs की 23 मार्च 2021 का एक ऑर्डर पढ़ेंगे। Whereas an order of even number dated 27/1/2021 was issued for the containment of COVID-19 in the country for a period up to Which was further extended up to, sir ये आप बार बार अप टू अप टू क्यों कर रहे हो? अप टू अप टू इसलिए मैं बोल रहा हूं बिकॉज ये भी टेम्पररी गाइडलाइंस होती है। ऐसे नहीं है कि ये एक बार बोला तो जिंदगी भर यही करते रहोगे। प्लीज रिमेंबर, इसका एक मकसद है to prevent the spread of the pandemic. Whereas in the exercise of powers, कहीं तुम्हारी आंखें गीली तो नहीं हो जाएगी। Whereas in exercise of powers under section 6 sub clause 2 sub clause 1 of the Disaster Management Act of 2005, the Disaster Management Act of 2005, कौन सा एक्ट? 621। रुको यार देख ही लेता हूं क्या हो गया, मेरे को पढ़ना है। कौन सा act? Disaster Management Act of the year 2005. So Disaster Management Act of 2005, NDMA has directed the undersigned to issue an order with guidelines for containment. Therefore, in the exercise of powers conferred under section 10 to 1 of Disaster Management Act, the undersigned hereby directs that the guidelines for effective control be in force up to, फिर से up to temporary. समझ में आ गया किसने पास किया? Government of India. Okay, under which law sir? Disaster Management Act 2005. किसने डायरेक्ट किया है? एनडीएमए ने डायरेक्ट किया है। क्यों डायरेक्ट किया है? क्योंकि उनको सेटिस्फैक्शन है कि एपिडेमिक पूरे देश में फैल गया है और ये भी टेम्पररी ही गाइडलाइंस है। कौन सा लॉ में बोला? Sir 6(2 of Disaster Management Act, without prejudice to the generality of the provisions contained in subsection 1. Subsection 1 क्या है? The national authority shall have the responsibility for laying down the policies, plans and guidelines for disaster management, for ensuring timely and effective response to disaster. क्या करना है? Lay down policies on disaster management, approve the national plan, approve the plans plan prepared by the ministries, departments in accordance with the national plan, lay down guidelines to be followed by. मैं तो ये क्या कर रहा हूं? कलर कर रहा हूं। Lay down guidelines to be followed by the state authorities. कौन करवा रहा है? नेशनल अथॉरिटी करवा रही है। किसको करवा रही है? State authorities. तो आप इतना इमोशनल क्यों हो रहे? मेरा बच्चा ये बाद में प्रॉब्लम हो सकता है। कैसे? क्योंकि ये सेंटर स्टेट रिलेशंस का टॉपिक हो जाएगा।
समझ में आया मेरा बेटा, पढ़ते कैसे हैं? ये कौन बोल रहा है? नेशनल अथॉरिटी। किसको बोल रही है? स्टेट अथॉरिटी को। Okay, so a very important part is lay down guidelines to be followed by different ministries, coordinate the enforcement of implementation of policy, recommend provision of funds for pro-, purpose of mitigation, etc., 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 etc. जैसे ही मैं इस टॉपिक पे पढ़ रहा हूं, ना सिर्फ मैं एक normal multiple choice question relate कर रहा हूं with relationship to COVID-19 management, with relationship to Epidemic Diseases Act, with relationship to Disaster Management Act, but मैं ऑल्सो कोशिश कर रहा हूं या फिर मैं जा रहा हूं, पता नहीं मैं ना चाहते हुए मेरे को जाना पड़ रहा है in the region of what is called as federalism. So ये है National Disaster Management Authority जो कि under the aegis of Government of India आता है। कभी-कभी के इस पर अलग से भी क्वेश्चन आ सकता है, लेकिन मेक श्योर that तुम्हें पता हो कि ये है क्या। सो, सबसे पहले हम National Disaster Management Authority under the Government of India को समझने की कोशिश करेंगे and once you understand this will be better. So हम पढ़ेंगे National Disaster Management Authority. तो ये तुम्हें सीधा सीधा एमसीक्यूज आ सकते हैं, so go slightly slow on this part. ऐसे भी तुम्हारी काफी मैंने बोरिंग क्लास की हुई है तो थोड़ा सा और ही सही, तो सब्जेक्ट तो समझ लो। The National Disaster Management Authority, पहला क्वेश्चन तुम्हें आएगा कि National Disaster Management Authority is headed by whom, तो it is headed by the Prime Minister of India, number one. ये हो गया एक एमसीक्यू। ओके, दूसरा is setting up of NDMA and creation of an enabling environment for institutional mechanism etcetera. कौन से लॉ से आता है? तो ये आता है Disaster Management Act of year 2005। तो ये हो गया दूसरा। ओके, तो इससे ऑटोमेटिकली आपको दो पार्ट्स हो गए। NDMA is mandated to lay down policies, plans and guidelines for disaster management. ये तो तुम लोग एनडीएमए वर्ड से समझ जाओगे। The important part कि तुमको Prime Minister of India and disaster management समझ में आ पड़ेगा। थोड़ा सा रिलेशन में कभी-कभी ऐसा upsc कभी-कभी क्वेश्चन को घुमा देती है, तो हो सकता है तुम ऐसा घबरा जाओ, तो तुम्हें पता होना चाहिए कि ये किसके लिए है। तो damage and destruction cause by natural as well as man made disasters. कभी-कभी ये छोटी-छोटी बातों में भी स्टूडेंट्स ना ट्विस्ट हो जाते हैं कि पता नहीं शायद natural disaster, man made disaster में थोड़ा ना काम होता है, इसमें भी होता है। ओके, सो ये भी एक तरह के एमसीक्यूज होते हैं। और तुम अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठा के देखोगे ना तो तुम्हें ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन लगेंगे जहां पे so called but obvious kind of choice, obvious है सर, हम तो कॉमन सेंस है, तो कॉमन सेंस, कॉमन सेंस का वर्ड ही इसलिए यूज करना पड़ा because ये बहुत ही ज्यादा बुरी तरह से रेयर अनकॉमन चीज होती है। So through sustained and collective efforts of all government agencies, रिलेशन में क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है, थोड़ी देर अगर तुम अपने आप को रियल रियल एग्जामिनेशन सिनेरियो में डालोगे ना, तो तुमको ऐसे भी एहसास होगा कि अगर इसमें चॉइसेस डाल दी जाए ना कि नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस को भी क्या इंक्लूड किया जा सकता है, डायरेक्टली पीपल्स पार्टिसिपेशन भी लिया जा सकता है या नहीं, तो ये चॉइसेस बड़ी रेलेवेंट चॉइस बनती है UPSC सिविल एग्जामिनेशन में एक एग्जाम क्वेश्चन पेपर बनाने की। तो अगर सपोज मैं एग्जाम पेपर बना रहा हूँ, वैसे तो मेरे को बनाने नहीं दे रहे, लेकिन अगर बनाने को बोलूंगा तो मैं यहाँ पे सीधा सीधा चॉइसेस ऐसे डालूंगा। NDMA is mandated to deal with disasters which are man-made, which are natural, which will include the participation of NGOs, public and all government agencies. फिर आएगा 1 2 3, 1 and 2, 2 and 3, 1 2 3 4 5 and so on and so forth. तो इस तरह के क्वेश्चन जब तक तुम्हें इन डेप्थ ना आते हो ना, ऊपर ऊपर से पढ़ के चले जाएंगे सर हम जो, तो ऊपर ऊपर के मार्क्स आएंगे फिर तुम्हारे। तो ध्यान से करना, आराम से, okay, and make sure that you understand. तो अभी तक दो स्ट्रेट फॉरवर्ड एमसीक्यूज हो सकते हैं, 1 एंड 2, और दूसरा ये मैंने जो तुम्हें ये सारा पैराग्राफ बताया, तो ये you must be knowing this part. So evolution of NDMA, ये भी तुम्हें मालूम होना चाहिए। So emergence of one organization is always through an evolution process. NDMA has gone through some stages. Government of India in recognition of importance of disaster management as a national priority. पहले 1999 में एक हाई पावर्ड कमेटी बनाई जो एक्चुअली तब बनी थी, ओके, कि हम लोग इसके बारे में क्या कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं, जैसे after the Gujarat earthquake etcetera. Then the 10th five year plan document also ने थोड़ा सा डिजास्टर मैनेजमेंट के बारे में किया, और अगर तुमने ट्वेल्थ फाइनेंस कमीशन पढ़ी है तो उसमें भी financial arrangement for disaster management की बात हुई थी। लेकिन फिर इसको स्टैट्यूटरी प्रोविजन देना जरूरी है 23 दिसंबर 2005 को, यानी कि आज के डेट, लेकिन 16 साल पहले। बताओ वैसे कितनी मेजर कोइंसिडेंस है ना, है ना। The government of India enacted the Disaster Management Act, which envisaged the creation of National Disaster Management Authority headed by the Prime Minister. साथ में there will be a State Disaster Management Authority headed by the respective Chief Minister. तो ये एक और एमसीक्यू है कि जो NDMA will be headed by the Prime Minister, SDMA will be headed by the Chief Minister. To spearhead and implement a holistic and integrated approach to disaster management in India, NDMA headed by the Prime Minister is the apex body, and similarly, okay, state and district is mandated by the district, district Man- Disaster Management Act of 2005. बाकी मैंने तुम्हें ऑलरेडी बता दिया है, ये सारे पॉसिबल एमसीक्यूज है। एक छोटा सा पैराग्राफ बनाओ अपनी नोटबुक में और वो ये सारे एमसीक्यूज उसमें लिख डालो, सिंपल एज that. जो next part is functions and responsibilities, NDMA etcetera, ये मैंने तुम्हें ऑलरेडी बता दिया है। Lay down policies on disaster management etcetera etcetera etcetera. ये तुम अगर रिटन आंसर में लिख सकते हो तो ज्यादा अच्छा रहेगा, लेकिन जो इंपॉर्टेंट लाइन है, जो इससे मेरा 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 बड़ा मकसद है, मेरा मकसद ये है, lay down guidelines to be followed by state authorities in drawing up the state plan. और जैसे ही मैं सेंटर और स्टेट को इस तरह से कनेक्ट कर देता हूं, ये सीधा सीधा ऑटोमेटिक क्वेश्चन बन जाता है ऑफ मेरा डेंजरस नेक्स्ट टॉपिक federalism. वाह, कनेक्शन देख रहे हो बेटा, ऐसे पढ़ते हैं सब्जेक्ट को। Are you understanding? देखो, तो हम लोगों ने स्टोरी कहां से स्टार्ट की थी? मैंने कोविड नाइनटीन के रिलेटेड इन जो रिसर्जेंस हो रहा है उससे रिलेटेड करंट अफेयर स्टार्ट किया। फिर मैंने तुम्हें उसकी हिस्ट्री समझाई कि पिछले साल और पिछले से पिछले साल कितना बुरा हाल हुआ था, ओके। और उसके बाद हम लोगों ने इससे रिलेट किया, Relevant laws पढ़ने की कोशिश की, और जब Relevant laws हमने समझने की कोशिश की तो हमको दो लॉज दिखे। एक में दिखा एपिडेमिक डिजीजेज एक्ट ऑफ 1897, जिसमें प्राइमरीली रोल स्टेट गवर्नमेंट का है, थोड़ा बहुत सेंट्रल का भी है, लेकिन प्राइमरी स्टेट का था। फिर हमने देखा disaster management act of year 2005 में, फिर डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 में हमने इसको देखा कि यूनियन गवर्नमेंट का कितना रोल था, एनडीएमए का क्या रोल था, and so on and so forth. फिर हमने इससे रिलेटेड ये देखा कि एनडीएमए बना, एसडीएमए बना, और फिर हमने नोटिस किया कि ये मैटर लेकर जा रहा है हमको to the next element of federalism. So जैसे ही आप सेंटर स्टेट रिलेशंस के बारे में पढ़ोगे पढ़ोगे आप जा रहे हो एक नए टॉपिक में, एक नई दुनिया में, जिसे बोला जाता है federalism का। So let us try and understand now federalism. If you are able to understand this, I think the picture will be very very clear and it will take us to a very interesting part of our discussion. तो मैंने तुम्हें बोला था, अरे इंटरेस्टिंग, सॉरी मैं अपने सारे शब्द वापस लेता हूं, कुछ इंटरेस्टिंग नहीं होने वाला, कंप्लीटली बोरिंग रहने वाला है, बहुत ज्यादा डिटेल्ड रहने वाला है। सो, जरा भी उम्मीद मत करना कि कोई एक्साइटमेंट होएगी, कुछ तो इंटरेस्टिंग बना, कोई तो टाइम पास गप्पे मारी जाएगी, कुछ गप्पे नहीं होगी, complete hundred percent boring detailed subject. So मैं ये अप्रैल ट्वेंटी फर्स्ट टू थाउजेंड ट्वेंटी का एक न्यूज़पेपर स्क्रीनशॉट तुम्हारे साथ शेयर कर रहा हूं। Government invokes section 35 of Disaster Management Act to fight COVID, states fume. तो ये क्या है? 35 of Disaster Management Act union government को अलाउ कर देती है कि वो इंटर मिनिस्टेरियल सेंट्रल टीम्स बनाए, और वो जो इंटर मिनिस्टेरियल सेंट्रल टीम्स है उनको वो स्टेट गवर्नमेंट के पास भेज देंगे, और वो वहां पर चेक करेगा कि क्या हो रहा है, वहां पर ठीक हालात है कि नहीं, और वहां पर ही जाके वो स्टेट अथॉरिटीज को डायरेक्शन दे देगा, और वो जो टीम्स है फिर जाके रिपोर्ट करेगी back to the central government. Very good. So इसमें ये बहुत सारी सिचुएशंस क्यों पास की गई? ये यूनियन गवर्नमेंट को लगा कि बहुत सारे सिचुएशंस ऐसे हो रही है कि जैसे जब जैसे हम लोगों ने कुछ गाइडलाइंस पास की, यूनियन गवर्नमेंट ने गाइडलाइंस पास की, और फिर उस यूनियन गाइडलाइंस के बावजूद भी जब पुलिस वहां पर किसी को रोकने की कोशिश करती है, लॉकडाउन करवाने की कोशिश करती है, या फिर लोगों को बोलती है बाहर मत आओ, तो वहां पे बहुत सारी वायलेंस हुई है, डॉक्टर्स के खिलाफ हुई है, ओके, सोशल डिस्टेंसिंग नहीं लोग मान रहे हैं, ना चाहते हो हम मना कर रहे हैं नहीं बाहर आओ, तो भी लोग गाड़ियां ले लेकर घूमे जा रहे हैं, फिर झूठे झूठे बहाने मारते हैं। तो यूनियन गवर्नमेंट ने बोला बहुत हो गया यार, तुमसे नहीं मैनेज हो रहा, हम भेज देते। So this is the entire context of the section 35 of Disaster Management Act of year 2005। तो मैं ये क्यों पढ़ रहा हूँ? अब मैं ये तो मैंने पता ही नहीं तुमको कि मैं क्यों पढ़ रहा हूँ। मैं इसलिए पढ़ रहा हूँ क्योंकि अब धीरे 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 ये मामला कोविड से निकलकर हम जा रहे हैं to the discussion of what is called as disaster management से हटकर of the discussion of federalism. Stung by the implication that their efforts to curtail the spread of coronavirus has been sloppy, states led by opposition parties are expected to begin voicing their protest against the move by the central government to invoke section 35 of the Disaster Management Act. तो जो लोगों को ये नहीं समझ में आया उसका कहने का मतलब ये है कि स्टेट गवर्नमेंट्स को लग रहा है ओहो हम पर इल्जाम है, हम पर इल्जाम, हम पर इल्जाम लगा रहे हो कि हम लोगों ने कोविड को स्प्रेड करने से रोका नहीं या हमको मेजर्स लेने नहीं आते और तुम इसलिए आईएमसीटीज को बनाकर हमारे पास भेज रहे हो, इसका मतलब है सेक्शन 35 और डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट को इन्वोक कर रहे हो। तो हम ना ऑपोजिशन पार्टीज को बोलेंगे कि सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर शोर करो कि तुमने ऐसा किया कैसे। तो पहले सेक्शन 35 पढ़ लेते हैं। सेक्शन 35 ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट बोलता है Act permits the union government to constitute interministerial central teams and dispatch them to states. मैंने तुम्हें क्या बोला था, वो सीधा सीधा स्टेट्स में जा सकते हैं, to make on the spot assessments, issue necessary directions to state authorities and submit their report to the center. लो मैंने तुम्हें ये तीनों पहले पे बता दिया था। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने ऐसी छह टीम्स बनाई है। किसने बनाई है? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने। किसने बनाई है? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने। मैं तीसरी बार बोलूंगा ताकि तुम्हें मेमोराइज हो जाए, बिकॉज ये सीधा सीधा क्वेश्चन बनता है। ओके, कि डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट में आमतौर पे जो गाइडलाइंस आ रही है, ओके, वो जो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट में यूनियन गवर्नमेंट की तरफ से आ रही है वो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स से आ रही है, which are for the moment headed by bureaucrats and will tour affected areas to report omissions and commissions by the state governments in the management of COVID-19 situation. These include incidents of violence on frontline healthcare professionals, violations of social distancing and movement of vehicles. मैंने तुम्हें सब कुछ ही बता दिया था, बहुत बोरिंग तरीके से बताया था, लेकिन मैंने पता तो दिया ही था।
सो सेक्शन 35 में द यूनियन गवर्नमेंट इस प्रोविजन को इन्वोक करेगी और जब वो प्रोविजन को इन्वोक करेगी तो स्टेट गवर्नमेंट को बुरा लगने लगा। स्टेट गवर्नमेंट ने बोला तुम समझ नहीं रहे हो क्या कि इससे हम पर इल्जाम लग रहा है, इल्जाम ये लग रहा है कि क्या हमने अपना काम ठीक से नहीं किया। अब ये है या नहीं है ये बात अलग है, लेकिन मैंने तुम्हें पहले बोला ये क्वेश्चन धीरे धीरे हमको federalism की तरफ लेकर जा रहा है। फिर हम एक और बात को देखेंगे और ये इसी में the chief minister of West Bengal madam Mamata Banerjee, इन्होंने क्वेश्चन किया है, has already question the basis of these themes, and I will quote her and I quote, we welcome all constructive support and suggestions, especially from the central government in negating the COVID-19 crisis. However, the basis on which the center is proposing to deploy IMCTs in select districts in India, including a few in West Bengal, under the Disaster Management Act 2005 is unclear. Unquote. The CM said, adding that until the criterion for this move is shared with the state government, I quote again, it would not be possible for the state government to move ahead on this as... आय, हाय, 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 क्या हुआ सर? आगे पढ़ो ना। ना मैं नहीं पढ़ पाऊंगा, मेरी आंखें नम हो गई। As it might not be consistent with the spirit of federalism. ऐसे पढ़ते हैं मेरा बच्चा सब्जेक्ट को बोरिंग करके, लेकिन तुम्हारे मुंह से निकल गया होगा आहा। इसको कहते हैं connection. This is called as learning. This is called as 24 karat rock solid preparation. और सेम चीज द हिंदू न्यूज़पेपर में आई हुई है, but in a very different point, and you have to really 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 understand this part. हमारे देश को फेडरेशन नहीं बोलते, बिल्कुल सही बात है। India that is Bharat shall be a union of states, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। India that is Bharat shall be a union of states. Now the point here is, now the point here is that जब तक हम इस स्पिरिट को समझेंगे नहीं, हमारा सब कुछ गड़बड़ हो जाएगा। सो, अगर मैं फेडरल स्ट्रक्चर या फिर वर्ड फेडरेशन, ध्यान से सुनो जो मैं बोल रहा हूं, बहुत ही बोरिंग तरीके से पढ़ा रहा हूं, लेकिन मैं समझाने की कोशिश करना चाहता हूं, और अगर तुम्हें समझ में आ गया तो मैं बहुत खुश होऊंगा। Okay, so let me just explain this to you, एक शॉर्ट में ये समझ में आ जाएगा। Let's get this point. So मेरे पास है बड़ी ही अजीब प्रॉब्लम। मैं अगर फेडरेशन वर्ड ढूँढने की कोशिश करूँगा मुझे पूरे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में कहीं नहीं मिलने वाला। क्यों? क्योंकि ऐसा वर्ड मेंशन्ड ही नहीं है। Article 1 of the constitution of India बोलता है India that is Bharat shall be a union of states. India that is Bharat shall be a union of states. और इस यूनियन ऑफ स्टेट्स में, इस यूनियन ऑफ स्टेट्स में अग्रीमेंट नहीं है, ओके, एक अंडरस्टैंडिंग है। मैंने क्या बोला है कि इसमें कोई अग्रीमेंट नहीं है कि हमारे बीच में हमारे स्टेट्स ने अग्री किया हुआ है या एग्रीमेंट किया हुआ है, कोई रिटर्न एग्रीमेंट नहीं है कि हम हमेशा साथ में रहेंगे, लेकिन एक अंडरस्टैंडिंग है और वो अंडरस्टैंडिंग एक स्पिरिट है, एक भावना है, एक फेडरल स्कीम है, राइट। और उस स्कीम के नाते there has to be what is called as division of power. So there is a division of power और rather distribution of power, distribution में डिवीजन भी नहीं, there is a distribution of power between the center and the state governments. अब ये अलग-अलग तरीके की डिस्ट्रीब्यूशन है, कैसी है? तो ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है, अगर तुम लोगों ने सेंटर स्टेट रिलेशंस पढ़ा होगा तो ये लेजिस्लेटिव भी रिलेशन है, ये एडमिनिस्ट्रेटिव भी रिलेशन है, ये फाइनेंशियल भी है, लेकिन आज की डेट में हम यही पढ़ रहे हैं। तो हम लोग समझ रहे हैं सेंटर एंड स्टेट। तो हमने एक शेड्यूल बनाया, उस शेड्यूल को बोला गया seventh schedule of the constitution, और सेवेंथ शेड्यूल में तीन लिस्ट बनी, लिस्ट 1, लिस्ट 2 एंड लिस्ट 3। जो लिस्ट 1 है उसको यूनियन लिस्ट नाम दिया गया, जो लिस्ट 2 है उसको नाम दिया गया लिस्ट स्टेट लिस्ट, और third list is called as a concurrent list. Simple सा रूल है, अगर मैं आर्टिकल 246 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन उठा के देख लूँ तो खुद ही खोल के देख लो, मैं तो तुम्हें डिटेल में पढ़ा रहा हूँ, तुम तो देख लो। अच्छा, सो आर्टिकल 246 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन उठा के देख लूँ तो मुझे दिखाई देगा लिस्ट 1, लिस्ट 2, लिस्ट 3। लिस्ट 1, लिस्ट 2, लिस्ट 3 के अनुसार, सॉरी, आर्टिकल 246 में लिस्ट 1, लिस्ट 2, लिस्ट 3 नहीं लिखा हुआ, सेवन शेड्यूल लिखा है, लेकिन आर्टिकल 246 में ये लिखा है कि जो यूनियन पार्लियामेंट है वो लिस्ट 1 के ऊपर लॉज बना सकता है, जो भी सब्जेक्ट मैटर्स वहां पे दिए हुए हैं, जैसे defence, atomic energy, etcetera etcetera, citizenship. List 2, okay, public order, police, land, ये सब चीजें अगर तुम देखोगे, लोकल गवर्नमेंट, हेल्थ एटसेट्रा, तो ये आपको दिखेगा with regards to list 2। तो स्टेट गवर्नमेंट यानी कि स्टेट लेजिस्लेचर, विधानसभा, विधान परिषद, ये इस पर बना सकते हैं। और कंकरेंट लिस्ट जो मिश्रित है, कंकरेंट लिस्ट है, वो दोनों को अलाउ करता है parliament as well as state legislatures को लॉ बनाना। ये तुमने स्कूल में भी पढ़ लिया था, मुझे मालूम है। ऑलराइट, अब प्रॉब्लम कुछ और होता है। प्रॉब्लम ये है कि हमारे सिचुएशन में, हमारे सिचुएशन में कोई कोई ऐसे भी मैटर है जो इन लिस्ट में मेंशन नहीं है, ओके, और इन लिस्ट में अगर वो मेंशन नहीं है तो उस मैटर को रेजिडुअरी पावर्स बोलते हैं। तो रेजिडुअरी पावर्स यानी कि कोई भी ऐसा सब्जेक्ट मैटर हो जो ना लिस्ट वन में हो, ना टू में हो, ना थ्री में हो, तो वो ऑटोमेटिकली चले जाता है टू द यूनियन। इसको रेजिडुअरी पावर्स को यूनियन पार्लियामेंट लॉस बनाता है। ये जो प्रोविजन है ये आर्टिकल 248 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में बड़ी क्लियरली मेंशन्ड है। बड़ा बुरा लगा मुझे, क्यों? क्योंकि अगर स्टेट गवर्नमेंट्स है तो अगर वो अगर ये चाहें कि ये रेजिडुअरी पावर्स उनके पास जाएँगे तो नहीं जा पाएँगे, लेकिन अगर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका होता, ये यूएसए होता, बॉर्न इन द यूएसए होता, तो रेजिडुअरी पावर्स स्टेट के पास जाते, लेकिन हमारे यहाँ पर नहीं। ऑलराइट, सो अगर हम इसको देखेंगे कि article 248 to be read with entry 97 of the first list, तो रेजिडुअरी मैटर्स चले जाते हैं टू द यूनियन। कभी-कभी इसी वजह से हम पर इल्जाम लगता है, जो कि केसी वेरे ने बोला था that India is a quasi federal state with a unitary tilt. इल्जामों का क्या है, आने दो। Now the situation here is, now the situation here is कि कितने मर्जी सब्जेक्ट मैटर्स तुम लिख लो, जितने मर्जी लिखना है लिख लो, it is bound to be कोई ना कोई टॉपिक एक दूसरे से ओवरलैप जरूर करेगा। तुम इस लड़ाई से मुक्ति पा ही नहीं सकते। कहीं ना कहीं तुमको ऐसा लगेगा कि ये थोड़ा सा जो मैटर है ये थोड़ा सा यूनियन लिस्ट में जा रहा है और ये थोड़ा सा स्टेट लिस्ट में जा रहा है। तो एक सुप्रीम कोर्ट का गाइडलाइंस दिया गया था in the matter of Godfrey Phillips versus state of UP in 2005, जिसमें एक जुडिशियल फॉर्मूला यूज किया गया था which is called as doctrine of harmonious constructions. What is this called? Doctrine of harmonious constructions. So इसमें जो डॉक्ट्राइन ऑफ हार्मोनियस कंस्ट्रक्शन वो है कि दो प्रोविजंस को आप साथ में लेकर भी मर्ज करा के भी चला सकते हो। So the interpretation of two different entries in two different lists should be done that as far as possible, as far as possible. The point is कि until and unless, until and unless बिल्कुल ही कन्फ्रंटेशन हो जाए, which of course brings us to the next doctrine और डॉक्ट्राइन ऑफ रिपग्नेंसी, ओके, तब तक इनको साथ-साथ लेकर चला जा सकता है। ऑल्सो इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम लोग है ना हमेशा law, seven schedule, union list, state list, concurrent list यही पढ़ पढ़ के छोड़ देते हैं। हम ये बात भूल जाते हैं कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पर भी distribution of power with relationship to executive power लिखा ही नहीं है।
ओहो, ये तो बात पता ही नहीं चली हमको। यस, तो हमने लेजिस्लेटिव पावर को डिवाइड कर दिया, हमने उसको यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट में डिवाइड कर दिया। लॉ मेकिंग पावर हो गई ना। तो एग्जीक्यूटिव पावर के बारे में क्या है, यहां पर एक इंपॉर्टेंट बात इंपॉर्टेंट है, द सिंपल सी लाइन जो आपको याद रखनी पड़ेगी कि अगर मैं यूनियन एग्जीक्यूटिव से रिलेटेड और अगर मैं स्टेट एग्जीक्यूटिव से रिलेटेड पढ़ना चाहूं तो याद रखना that the law making power or rather the executive power and the law making power are co-extensive with one another. मैंने क्या वर्ड यूज किया? एग्जीक्यूटिव पावर, लॉ को इंप्लीमेंट करने की पावर और लॉ बनाने की पावर एक दूसरे की को-एक्सटेंसिव है। बहुत ही बढ़िया। तो ये लिखा हुआ था आर्टिकल 73 में, और अगर यही स्टेट से रिलेटेड है तो ये आर्टिकल 162 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ। तो सारी कहानी खत्म हुई। क्या कहानी खत्म हुई, मैं फिर से बताऊंगा पूरी कहानी ताकि तुमको पल्ले पड़ गया, और मैं तुम्हें बोर करना चाहता हूं तो एक ही बार में बोर हो जाओ। तो बोर ये हो रहा है कि हम लोग फेडरेशन नहीं है, हम लोग ट्रू फेडरेशन नहीं है, हम लोग यूनियन है, और हम पर इल्जाम है कि हमें quasi federal state with a unitary tilt. लेकिन फेडरेशन का एक बड़ा इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है द डिस्ट्रीब्यूशन और डिवीजन ऑफ पावर, जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने किया हुआ है। तो अगर मैं सेवन शेड्यूल खोल के देखूंगा तो तीन लिस्ट मिलेगी जिसे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर है, लेकिन ये लेजिस्लेटिव पावर की डिस्ट्रीब्यूशन है जिसमें है लिस्ट 1, लिस्ट 2 एंड लिस्ट 3। इसमें यूनियन लिस्ट है जो कि सिर्फ यूनियन पार्लियामेंट लॉ बना सकता है, स्टेट लिस्ट है जो सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट या स्टेट विधानसभा कर सकती है, और एक है कंकरेंट लिस्ट। बिल्कुल सही बात है। अब एग्जीक्यूटिव पावर्स को अगर हम देखेंगे तो जहां जहां तक मेरा लॉ मेकिंग पावर जाएगा वहां वहां तक मेरा लॉ इंप्लीमेंटेशन यानी कि एग्जीक्यूटिव पावर भी जाएगा। ये आर्टिकल 73 एंड 162 में लिखा हुआ है। एक और इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, अगर कोई ऐसा सब्जेक्ट मैटर है जो कि ना इसमें है ना इसमें है इसमें है, तो वो रेजिडुअरी मैटर कहलाता है, और आर्टिकल 248 to be read with 197 और लिस्ट 1 के अनुसार ये यूनियन के पास चले जाएगा। लास्ट, अगर कोई डिस्प्यूट होगा कि ये मैटर कहां पर जाने वाला है, क्यों नहीं एक दूसरे से कॉन्फ्लिक्ट कर रहा है या क्यों कर रहा है, तो in the Supreme Court judgment of Godfrey Phillips versus State of UP in 2005, doctrine of harmonious construction apply करना चाहिए ताकि एज फार एज पॉसिबल ये दोनों मर्ज कर सके। तो ये द हिंदू का एक आर्टिकल है और मैंने तुम्हें इसको अब जितने इजीली मैं समझा सकता था मैंने इसको समझा दिया है, but let us read it again. Under the federal scheme, Parliament can legislate on matters under the union list. Legis-, state legislatures can legislate on matters under the state list, and both Parliament and state legislatures can legislate on matters under the concurrent list. Residuary power to legislate on matters that are not mentioned in either list 2 or 3 vests with with Parliament under Article 248 to be read with entry 97 of list 1. Furthermore, the rule of harmonious construction laid down in the Supreme Court in the order in the judgments including in Godfrey Phillips case dictates that the entries in the legislative list must be interpreted harmoniously. And in the event of any overlap between two or more entries, the specific subject matter contained in a particular entry must be deemed to have been excluded from another entry which may deal with a more general wide subject matter. Finally, as per 73 and 162, the executive power of the center and the states is coextensive with the respective legislative powers, which means that the central and the state governments can only take executive actions in matters where the parliament and the state legislature respectively have the powers to legislate. जैसा मैंने बोला था कि legislative powers and executive powers are coextensive with one another. मेरे ख्याल से मैंने तुम्हें अच्छे से समझा दिया है। अब प्रॉब्लम यह है कि हम लोग फेडरेशन नहीं है। लो पूरी कहानी गोल गोल घूम के आई और प्रॉब्लम यह है कि हम लोग फेडरेशन नहीं है, और अगर हम लोग फेडरेशन नहीं है तो federalism होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। क्यों? क्योंकि जो चीज़ एग्रीमेंट पे है वो तो हम एग्रीमेंट से कर लेंगे, और जो स्पिरिट पे बेस्ड है, जो हमारी भावनाओं पे है, जो स्कीम पे बेस्ड है, वो बहुत ज़रूरी है। इसीलिए द केशवानंदा भारती केस में, जिसमें बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन बोला गया था, उसमें इसको भी माना गया था that federalism, the federalism, the spirit of federal schemes और the federation is a part of the basic structure doctrine of the Constitution of India. So that brings me back to Disaster Management Act of year 2005. तो तुम भी सोच रहे होंगे बड़ी मुश्किल से हमने ये पहाड़ क्रॉस किया था, आप इसको दोबारा ले आए हो। तो अब हम दोबारा आ गए हैं Disaster Management Act of the year 2005 पे। सो हम डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 अब फिर से क्यों पढ़ने लग गए? Because मुझे ये डिजास्टर वर्ड से बड़ा मेजर प्रॉब्लम है। अगर मैं हेल्थ की बात कर रहा हूं, अगर मैं पब्लिक सैनिटेशन और हेल्थ की बात करूंगा तो मुझे कोई टेंशन नहीं है। क्यों नहीं टेंशन है? अरे भाई टेंशन इसलिए नहीं है क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि कोविड नाइनटीन का जो पैंडेमिक है वो पब्लिक सैनिटेशन और हेल्थ के कैटेगरी में आता है। यस, अगर पब्लिक, ध्यान से देखना बेटा, तुम्हारा जो पूरा बोरिंग क्लास है ना वो अचानक इंटरेस्टिंग हो जाएगी थोड़ी देर के लिए, फिर से मैं फिर से बोरिंग कर दूंगा इसको। लेकिन पब्लिक सैनिटेशन और हेल्थ, अब तुम्हें समझ में आ जाएगा ये सब्जेक्ट इतना इंटरेस्टिंग होता कैसे, कैसे पढ़ा जाता है। पब्लिक सैनिटेशन एंड हेल्थ का अगर कोई मैटर होगा तो वो कौन संभालेगा, यूनियन की स्टेट?
अगर इसको आंसर दिया जाए तो एक्चुअली यूनियन और स्टेट के हिसाब से ये आंसर स्टेट होना चाहिए, बिकॉज मैं अगर एंट्री नंबर 6 ऑफ लिस्ट 2 देख लूं, दैट इज द स्टेट देख लूं, तो वो क्लियरली बोल रहा है पब्लिक सैनिटेशन और हेल्थ स्टेट लिस्ट का मैटर है। और जब स्टेट लिस्ट का मैटर होता है, मतलब स्टेट लिस्ट का मैटर होता है तो only the state can make this any kind of rules, regulations, policies etcetera. लेकिन मैंने तुमको अभी थोड़ी देर पहले इतनी देर तक पढ़ाता चला गया मैं disaster management act of year 2005, और ये पास किया फॉलोइंग एक्ट ऑफ पार्लियामेंट, यानी कि किसने पास किया? पार्लियामेंट ने। ये किससे डील कर रहा है? कोविड से। कोविड से डील कर रहा है तो कोविड है क्या? कोविड, कोविड क्या है? कोविड, कोविड तो हेल्थ प्रॉब्लम है, ये तुम्हें लगता है। लेकिन अगर मैं यहां पर डिजास्टर की डेफिनेशन देखूंगा तो वो मिलेगा catastrophe, mishap, calamity, grave occurrence arising from natural और man made causes, accident, negligence, substantial loss of life, human suffering or damage to destruction of property and damage, etc., etc., etc. Covid क्या है? कोविड एक हेल्थ प्रॉब्लम है कि कोविड एक डिजास्टर है? सारी कहानी यहां पर ऐसे पढ़ते मेरा बेटा सब्जेक्ट को। कोविड अगर हेल्थ है तो ये हेल्थ रिलेटेड इशू है, तो ये पब्लिक सैनिटेशन और हेल्थ के इशू में आना चाहिए। और अगर डिजास्टर है तो ये disaster management act of year 2005 में आना चाहिए। अब यहां से दो तीन क्वेश्चंस और बन जाते। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि हमने इतनी लंबी चौड़ी डेफिनेशन देखी ऑफ द वर्ड डिजास्टर, और इन अदर वर्ड्स ये एक बहुत ही वाइड डेफिनेशन है, इसमें तो प्रैक्टिकली सब कुछ ही समा जाता है। दूसरी बात है, सारा खेल परिभाषाओं का है, सारा खेल शब्दों का है। अगर हमने इसको हेल्थ इशू बोल दिया तो ये पब्लिक सैनिटेशन हेल्थ में आ जाएगा और लिस्ट नंबर 2 में आ जाएगा, एंट्री नंबर 6 में आ जाएगा, स्टेट लिस्ट में आ जाएगा, और फिर सेंट्रल गवर्नमेंट इससे रिलेटेड कोई भी गाइडलाइंस तुमको नहीं दे सकते। कहानी खत्म। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने लेकिन क्या माना है, पार्लियामेंट बोलता है कैसी बातें कर, ये डिजास्टर है, और ये डिजास्टर होने के नाते, अरे एक प्रॉब्लम और है, कहीं तुमको ऐसा तो नहीं लग रहा कि disaster word union list, state list या कंकरेंट लिस्ट में लिखी है? कहीं नहीं लिखी हुई है। यू डिजास्टर लिस्ट ना वन में है, ऑब्वियसली वन में तो होगी नहीं, ना टू में है, ना थ्री में। तो ये कौन सा मैटर हो गया? ये मैटर हो गया रेजिडुअरी मैटर, जो मैंने अभी अभी तुमको समझाया था कि जो रेजिडुअरी मैटर है वो आर्टिकल 248 एंट्री नंबर 97 लिस्ट 1 के अनुसार has to go towards the union parliament. तो यूनियन पार्लियामेंट ने डिजास्टर को एक रेजिडुअरी मैटर समझकर disaster management act of year 2005 pass किया। अब गड़बड़ ये हो रही है कि डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के अनुसार यूनियन गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को डायरेक्शन दे सकता है और देगा। से जो स्टेट है वो बोल रहा है कि प्रॉब्लम कुछ और है हमारे अनुसार, मतलब तुम, तुम्हारे अनुसार, मतलब स्टेट के अनुसार, स्टेट के अनुसार कोविड एक हेल्थ रिलेटेड इशू है, ओके, और अगर ये हेल्थ रिलेटेड इशू है तो ये कंप्लीटली हमारे पास होना चाहिए। पार्लियामेंट बोला ऐसे बातें मत किया करो, हमारे हिसाब से कोविड एक डिजास्टर है और वो डीएमए 2005 में आना चाहिए, जो उसको हमने रेजिडुअरी लिस्ट या रेजिडुअरी सब्जेक्ट मैटर मानकर बना लिया है। समझ में आया या नहीं? प्रॉब्लम को सॉल्व तो तुम तब करोगे ना जब तुम्हें प्रॉब्लम समझ में आएगी। प्रॉब्लम तो तुम्हें सब समझ में आएगी ना जब तुम्हें कोई पढ़ाएगा और तुम पढ़ोगे। सो, यहां पर हो जाता है एक मेजर प्रॉब्लम, क्योंकि ये क्वेश्चन खड़ा हो जाता है of what is called as federalism. अब यहां पर हो गया ये एक तरह से dispute of between the centre government and the state government, and मुझे ऐसा उम्मीद है कि भगवान ना करे ये जाए, लेकिन अगर ये सुप्रीम कोर्ट में चला गया या फिर ये आर्ग्यू हो गया तो there will be a problem. So this is the entire situation of this entire subject matter. क्या सिंपल सी बात है, can the act be applied at all for dealing with the pandemic? Disaster Management Act allows the center to issue guidelines, directions and orders of the states for mitigating the effects of any disaster. Definition of disaster is बहुत बड़ा, literally speaking, would include a pandemic too. Such a reading of the act would vest the central government with powers to issue directions and guidelines to state governments for dealing with pandemic in their states, which is what the center has been doing. However, public health and sanitation is in entry list of 6-2, which means that states have the exclusive right to legislate and act on matters concerning public health. Thus, the center's guidelines for dealing with the pandemic trench upon a field of legislation and executive action that is exclusively assigned to the state, public health. Supreme Court ने बार-बार यही बात बोली है that federalism is a basic structure of the constitution. Although the union enjoys more powers than the states, states are sovereign. The Disaster Management Act having been enacted by the parliament under its residuary powers, 248 Entry 97 list 1 cannot be applied to pandemics, the power to legislate, etc., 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 etc. In other words, ये क्वेश्चन हो गया है federalism में, एंड दैट इज वाई जैसे ही तुम डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 यूज करते हो, you somehow somewhere are now going or into the territory of the issues related to federalism. कहाँ का आगाज, कहाँ का अंजाम, कहाँ शुरू हुई थी ये कहानी, कहाँ पहुँच गई। सो, हम लोग पढ़ रहे थे एपिडेमिक्स एंड पैंडेमिक्स। किसी को लगा होगा ये एक हिस्ट्री का टॉपिक पढ़ रहा था हमने, लेकिन लोग आमतौर पर यहीं से स्टार्ट करते हैं एपिडेमिक्स एंड पैंडेमिक्स और फिर भूल जाते हैं कि ये तो polity पढ़ाया जा रहा है। यस, हमारे यहाँ पे बहुत सारे एपिडेमिक्स एंड पैंडेमिक्स हुए। ओके, कॉलरा का हुआ, फ्लू का हुआ, स्पेनिश फ्लू जिसे बोला जाता है, उससे भी बहुत पहले हुआ है, plague of Justinian Byzantine empire में हुआ है। And we have tolerated all of these parts. Epidemic diseases act 1897, जब पुणे में स्वाइन फ्लू हुआ था तब भी यूटिलाइज हुआ था। 2018 में वडोदरा में भी इसको यूटिलाइज किया गया था। जब चंडीगढ़ में डेंगू और मलेरिया स्प्रेड हुआ था तब भी यूटिलाइज हुआ था। मुझे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, मुझे इस बात में प्रॉब्लम है कि क्या ये सब लॉज, और खासकर जब हम डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट करते हैं, does it deal with an issue of federalism और नॉट। सो जैसे हालात दिख रहे हैं, we might be entering into another lockdown period. भगवान करे ना हो, लेकिन अगर ऐसा हो तो please take care of yourself, please ensure that you maintain all the guidelines, और साथ साथ में बैठ के ये भी पढ़ो कि ये गाइडलाइंस आ कौन से लॉ से रही है। बताओ यार, हर जगह इसमें polity, because I want to make this subject very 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 boring and I want to do deal in in depth detail, और वैसे ही टॉपर्स बनते हैं my friends. You are a wise gang of students, my friends. Take a wise decision. And I think I have satisfactorily explained the entire topic. In the words of Unacademy, let's crack it. Until next time, God bless, thank you, and Jai Hind. Please don't forget to use the code SIDLIVE and join our plus courses as soon as possible. Thank you.